ये आपको दिख रहा है मेरा शैडो दिख रहा है बेटा, या तो खड़े हो जाएं। देखिए प्रैक्टिकली कराने से बहुत कुछ क्लियर हो जाता है।
डायरेक्शन एंड डिस्टेंस शुरू कर रहे हैं, देखेंगे उसमें बहुत कुछ आप नई चीज सीखेंगे। घबराना नहीं है सी सेट के लिए, आप ये मानकर चले कि बहुत अच्छी तरह होगा आपका। जो 98% जो क्वेश्चंस होते हैं इसके, वो पाइथागोरस थ्योरम का नाम आपने सुना होगा। मेरी क्लास में आपको कभी बोरिंग फील नहीं होगी, मैं मन से पढ़ाता हूं इसलिए खुलकर पूछें एकदम, कुछ भी पूछना है तो। चलिए, ये कितने लोगों के हैंड्स अप, आप कोशिश करें बेटा। एक चीज बता दूं, आप या कोई भी कभी मुझसे पूछने में संकोच मत करें, ठीक है? मैं बहुत हेल्प करूंगा, जो डायरेक्टर सर हैं वो तो करते ही हैं, मैं भी बहुत हेल्प करूंगा आपको।
देखो बेटा वहीं से कॉपी, आप कॉपी दिखाएं मुझे, ये कौन सी लैंग्वेज है भाई। चलिए ये क्वेश्चन पहला है CSAT 2019, ये question last to last year आया है upsc में। आप लोगों का क्लियर है बिल्कुल, कोई डाउट तो नहीं आ रही है ना? कुछ पूछना होगा तो पूछ लेंगे, क्योंकि मैं सबको साथ लेकर चल रहा हूँ, मैथ्स एंड नॉन मैथ्स वाले को। कभी कभी कुछ क्वेश्चन बहुत आसान इजी भी पूछ देते हैं वो, अगर चार इजी पूछे दो भी टफ पूछ दिए तो उसी में फैसला हो जाता है। One evening, Akanksha and Jyoti were talking to each other face to face in BANO IAS.
आज हम लोग डायरेक्शन एंड डिस्टेंस शुरू कर रहे हैं, देखेंगे उसमें बहुत कुछ आप नई चीज सीखेंगे, ठीक है? घबराना नहीं है सी सेट के लिए, ठीक है? आप ये मानकर चले कि बहुत अच्छी तरह होगा आपका। सबसे पहले देखें, किसी भी टॉपिक का इंट्रो होना बहुत जरूरी है, चाहे कोडिंग का हो या किसी भी सब्जेक्ट्स में हो, तो बहुत बेनिफिशियल होता है वो। उससे होता है क्या है कि आपने जो पहले पढ़ा और आज कुछ ना कुछ तो डिफरेंसेस होनी चाहिए, अदरवाइज फिर क्यों पढ़ेंगे लोग। सबसे पहले देखें कि कहीं भी अगर मैं खड़ा हूं ये, तो ये सर्टेन पॉइंट है मेरे लिए, मैं यहां हूं सर्टेन पॉइंट, ये यहां सर्टेन पॉइंट कहीं भी, लेकिन अगर बोर्ड पे हूं तो बोर्ड के ऊपर तो मैं नहीं जा पाऊंगा, तो वहां क्या करना होगा, मैंने ये मान लिया सपोज ये है सर्टेन पॉइंट, सर्टेन पॉइंट से कहीं भी आप ऊपर जाएंगे तो ये that is called north, ये है, नीचे आएंगे ये होता है साउथ, इस साइड जाएंगे ईस्ट, और इस साइड आएंगे आप, इसको मैं ऐसे लिखता हूं वेस्ट, ठीक है। आपने किया होगा कि टोटल ये टोटल ये 360 डिग्री का है, इसका मतलब फोर क्वाड्रेंट से फोर पार्ट में है, means each quadrant contain 90 degree, 90 degree है, 90 90 90। अगर मैं इसे भी टू पार्ट्स में डिवाइड कर दूं तो ये कहलाता है north east, north east, south east, ये होगा साउथ वेस्ट और ये नॉर्थ वेस्ट। गौर देखें, एन ई, आप कहेंगे ई एन के, आप ई एन भी लिख सकते हैं, एक, एक पुराने जमाने से चला आ रहा है ये, लोग नॉर्थ ईस्ट पढ़ लेते हैं, ईस्ट नॉर्थ भी कर सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। उसी तरह से ये south east, south west and ये नॉर्थ वेस्ट, ठीक है। मीन्स कि टोटल ये आपका एट पार्ट्स में डिवाइड हो गया है, एट पार्ट्स में। और टोटल अगर 360 डिग्री है और इसको अगर एट पार्ट्स में डिवाइड करेंगे तो each part contains 45 degree, means 45, 45, 45, 45, 45, 45, 45, total कितने पार्ट्स हो गए? एट, ठीक है। लेकिन आप में कई बार 55 डिग्री का भी आ रहा है, मैंने अभी देखा, अभी क्या, मैं चूंकि 60 डिग्री, 55, 65 ये सब पहले आता था अदर एग्जाम में, वन डे एग्जाम में, तो वो लेकर चलना पड़ता था वो। अभी मैं जब क्लास ले रहा था वहां कश्मीर, तो कश्मीर में मैंने देखा कि 55 पे भी आ गया है क्वेश्चन। तो how can you solve this? अब 55 डिग्री का मैं एंगल तो नहीं बना पाऊंगा एग्जाम हॉल में, मेरे पास कुछ भी इंस्ट्रूमेंट्स नहीं है, लेकिन उसके तरीके होते हैं, वो मैं बताऊंगा। एंड क्वेश्चंस उसी टाइप का फिर आएगा। जैसे ये टोटल कितने पार्ट्स में हो गए आपके? एट पार्ट्स में, याद रखेंगे। पहला। सेकेंड चीज आप देखा कहीं भी सर्टेन पॉइंट से अगर आप इस साइड जाते हैं तो ये क्या है आपका? ईस्ट। गौर देखेंगे, इन केस सपोज कि आप आउटसाइडर्स हैं, दिल्ली में आपका घर नहीं है, तो आप कई बार ऐसे क्वेश्चन में जहां प्रॉब्लम हो, ये आप जरूर याद रखें कि जहां आपने बचपन गुजारा है, जहां आपका बर्थ हुआ है, जहां आपने जन्म लिया है, आप वहां जरूर याद होगा कि सन किस साइड राइज करते हैं और किस साइड उनका सेट होता है, ठीक है ना। मीन्स उगते और डूबते दोनों आप देखते होंगे। कभी प्रॉब्लम हो तो घर को याद करें कि अच्छा सन इस साइड उगते थे, राइज था, राइजेज इन द ईस्ट. आप गौर करें अपने आप को आंख बंद कर कि जब वो सन ईस्ट से चलते हैं तो किस साइड चलते हैं, वो ईस्ट से चलते हैं तो नॉर्थ चलते हैं, साउथ चलते हैं, वेस्ट चलते हैं, कहां चलते हैं? याद रखें नहीं वेस्ट चलते हैं। अगर ईस्ट से चलते हैं याद रखेंगे तो जब भी चलते हो क्लॉकवाइज। आप अपने आप को देखें, आपका यहां बर्थ प्लेस है, आपका घर है, नहीं तो छोड़ दें। देखें हाँ, अगर सपोज आपका यहां घर तो अपने घर को याद करें जहां आपका, या मॉर्निंग में आप अगर मॉर्निंग में जागते हैं तो उस समय आप देखें कि सन किस साइड उगते हैं। आप गौर कीजिएगा कि सन जब भी चलते हैं ईस्ट से तो वो चलते हैं साउथ की ओर, क्लॉकवाइज। अब क्लॉक आपको पता होगा, क्लॉक यहां नहीं है, क्लॉक याद रखें, अगर सपोज क्लॉक है तो ऐसे चलता है, टिक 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 ऐसे चलता है, याद रखेंगे। तो क्लॉकवाइज मीन्स कि ईस्ट से वो चलते हैं कहां? साउथ की ओर। साउथ से अपने आप को इमेजिन करें जहां आप मॉर्निंग में जागते हैं, फिर ईस्ट के बाद चलते हैं वो वेस्ट की ओर, देन फिर नॉर्थ यहां नहीं दिखता लेकिन कहीं ना कहीं तो दिखता होगा, तो इस तरह से घूमते हैं। इसलिए याद रखेंगे जब भी सन अपने आप को लेकर चलते हैं तो वो ईस्ट से चलते हैं क्लॉकवाइज, और क्लॉकवाइज होगा ईस्ट के बाद तो वो होगा साउथ। कभी मत बोले कि वो नॉर्थ चलते हैं, वो गलत होगा। डन है बिल्कुल। दूसरी चीज कि अब यहां पे ये 45 सब है, जब भी वो क्लॉकवाइज चलते हैं तो हाँ तो गौर देखें, मैं ये चला तो कई बार ऐसा मैंने आपसे पूछा कि आपका घर कहाँ है, आप यहाँ हैं या बाहर से हैं, परदेसी हैं, कहीं बाहर से हैं आप, तो पता नहीं चल पाता है। मान लिया जाए कि सपोज कि आज के डेट में बहुत कम सन उगते हैं, देखते हैं ना आप, पता नहीं चलता कि रात भर मैं पढ़ाई कर रहा हूं, मॉर्निंग में देख रहा हूं, पता नहीं सन इस साइड से आ रहे हैं इस साइड से। तो एग्जाम हॉल में क्या करेंगे, इसे याद रखें आप अपने नोच को, ये तो आपका अपना है, ये किसी पराये का तो है नहीं। अरे हाँ सही में तो नोच को अगर ऑलवेज मान ले ईस्ट, कहीं भी रहे एग्जाम हॉल में, ये अच्छा मेथड है ये। नॉर्थ नोच को मान लेंगे आप ईस्ट, और जब नॉर्थ ईस्ट मानेंगे तो हाँ देखिए अपना नाक छू रही है वो, हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही है, बिल्कुल। मैंने कहा कि ये आपका अपना है, किसी और का नहीं है, ये है। मैं छू किसी नहीं छूता, कई बार गंदगी छूता करता हूं तो ये नाक पे लग जाएगा, याद रखें। तो यहां से चलेंगे क्लॉकवाइज, ऐसे चलेंगे तो याद रखें अगर ये नोज ईस्ट है तो राइट हैंड क्या हो जाएगा, साउथ, याद रखेंगे। अगर ये ईस्ट है तो पीछे क्या हो जाएगा, वेस्ट, और ये आपका नॉर्थ, याद रखेंगे। इसलिए नोज के राइट साउथ, नोज के लेफ्ट नॉर्थ, और नोज के ठीक बैक वो क्या होगा आपका, वेस्ट। तो ये बहुत अच्छी मेथड होगी। आप कहीं भी एग्जाम हॉल में बैठे रहें, कहीं भी, अगर मैं भूल गया, अगर मेरा बर्थ प्लेस याद, तो ये आपको हेल्प करेगा। तो ये अब एक चीज देखें, आप कई जगह पढ़े होंगे, बहुत कंफ्यूजन होती है, मैं सारा कंफ्यूजन दूर करूंगा, मुझे 10 से 15 मिनट का टाइम दें, मत करें बेटा, छोड़ दें वो। मान लिया जाए ये ईस्ट है, ये जा रहा हूं, ईस्ट है, ये ईस्ट गए। यहां के बाद अगर मैं राइट टर्न करूंगा तो कैसे, मुझे देखें आप, ये मेरा राइट हैंड है और ये मेरा लेफ्ट, तो मैं ईस्ट की ओर जा रहा हूं, राइट किस साइड चलूंगा, ये चलूंगा, इसका राइट ये, ठीक है, लेफ्ट ये होगा, ठीक है, याद रखेंगे जब भी ऐसा हो। अगर मैं ये चलूं और यहां से कहे कि लेफ्ट टर्न, लेफ्ट टर्न, तो कहां लेफ्ट टर्न करेंगे, ठीक है, गुड, हो गया क्लियर। इसका मतलब ये डायरेक्शंस भी आपके अब क्लियर हो गए। थर्ड चीज कि डिग्री से रिलेटेड भी क्वेश्चंस आते हैं आप में। डिग्री का हम लोग बचपन में पढ़ते थे, कई बार देखते होंगे ये करते थे, यहां से ऐसे, ये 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 और ये करते थे, याद रखें, यही है ना। मैं भी बहुत पिटाई खाया हूं इसमें, सर बहुत पीटते थे पहले, क्योंकि आप लोगों को तो नहीं, लेकिन मेरे जमाने में सिर्फ ये पकड़ते थे, ऐसे ऐसे करते थे, उसी का नतीजा है कि आज देखें हालात क्या है, सिंपल सा है। तो ये अगर यहां सही में बहुत सर पीटते थे, मैं भी बहुत खाया हूं पिटाई इसमें, आप लोग भी खाए होंगे। और गांव वगैरह में तो मत पूछिए, गांव में तो वो सीधे इसको पकड़ कर वो करते हैं। याद रखेंगे अगर ये है तो अगर ये जीरो डिग्री तो बढ़ते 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 जाएंगे, 90 135 होगा। गौर करेंगे आप, कभी कभी आप ये भी देखें कि जब यहां से आप ये कर रहे हैं तो कितना होगा, 135, ये 45, 180, बढ़ते चलेंगे, इस तरह से लेकर चलेंगे, ठीक है, बिल्कुल ये डिग्री का है। उसके बाद अभी मैंने चर्चा किया था आपके साथ क्लॉकवाइज का, क्लॉकवाइज याद रखें, मैंने आपको घड़ी का एग्जांपल दिया था, तो क्लॉकवाइज जब भी चलता है ऐसा, ये क्लॉकवाइज है। एंटी क्लॉकवाइज, ये एंटी क्लॉकवाइज नहीं चलना चाहिए घड़ी को, अगर चला तो समझो समय खराब है, ठीक है। हाँ ठीक है। अब ये देखें, इसके बाद क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज हो गया, दस मिनट का टाइम दे सब कुछ हो जाएगा। फिर सबसे ज्यादा प्रॉब्लम किसमें होती है? डिस्टेंस में। ये बहुत प्रॉब्लम है, अभी भी कई बुक्स में आपको मिस्टेक्स मिलेंगे इसके। अगर कभी आपसे क्वेश्चंस पूछी जाए डिस्टेंस निकालने के लिए, तो याद रखेंगे डिस्टेंस का अर्थ होता है शॉर्टेस्ट डिस्टेंस। अभी बहुत सारी बुक्स में ये मिस्टेक्स है, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस याद रखेंगे। Distance means you have to find the shortest distance. Shortest distance means कि इनिशियल टू फाइनल, स्टार्टिंग से लेकर अंत तक, या फाइनल टू इनिशियल। ओके, इसके बाद कहीं अगर यह भी लिखी रहे फार अवे, फार अवे भी शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होता है, याद रखेंगे। इसलिए distance means shortest distance, far away, तीनों क्या है? एक है। और ये प्राय जो 98% जो क्वेश्चंस होते हैं इसके, वो पाइथागोरस थ्योरम का नाम आपने सुना होगा, आपने सुना है? पाइथागोरस थ्योरम वो होता है कि सपोज आप क्वालिफाई कर गए, आपने मुझे इनवाइट किया था उस दिन कि सर मैं upsc क्वालिफाई कर गई हूं, याद करें, इन्होंने मुझे बुलाया, मैं गया, इन्होंने मुझे मैप भेजा था, याद है ना? हाँ बोले ना, हाँ ठीक है। इन्होंने मुझे मैप भेजा कि सर आप यहां से यहां आ जाएं ऐसे, और फिर यहां से ऐसे आ जाएं, ठीक है। गया तो मैं इनके यहां, बुला तो ली, लेकिन अरेंजमेंट व्यवस्था कुछ नहीं था, न चाय पत्ती न चीनी, कुछ नहीं। कई बार लोग बुला लेते हैं, ये क्या कि ऊपर से ही कूद पड़ी मार्केट में, मैं जब गया तो सोच लें, और यहीं से फिर सामान लिए सीधे जम करके ऊपर चली गई। इन्होंने कहा था कि सर ये फोर किलोमीटर है और ये थ्री किलोमीटर है, तो याद रखें अगर ये 90 डिग्री है तो 90 डिग्री के ठीक सामने ये कहलाता है हाइपोटेन्यूज, और ये निकालने के लिए that is called P, तो ये बी, और यही होता है H square is equal to P square plus B square, और जब ये लेंगे आप तो ये होगा, ये रिजल्ट आएगा। अब सोच लें कि मुझे फाइंड आउट तो एच करना है, बिकॉज परपेंडिकुलर और बेस आपके पास है, इसका अर्थ है कि four square plus three square sixteen plus nine, और ये आपका हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, तो मेरा कितना आंसर हो जाएगा फाइव किलोमीटर, फाइव मीटर, जो भी आपके यूनिट्स हैं, ठीक है बिल्कुल।
याद रखेंगे ये तीन मेरे पास है, लेकिन मैंने आपसे कहा है कि 98% क्वेश्चंस पाइथागोरस से आते हैं, तो आप तो ये भी तो पूछ सकते थे मुझसे कि बाकी 2% कहाँ गया, तो आप तो पूछते नहीं हैं। 2%, 2% कैसा क्वेश्चन, वो भी होगा शॉर्टेस्ट डिस्टेंस। जैसे मान लिया जाए, मैं इसको रब करूं बेटा, नहीं, ये, ये दिखाना है मुझे। अब देखें ये मेरे पास है, गौर देखें क्योंकि फिर ये हाथ से निकल जाएगा। ये देखें गौर से, अब मुझे शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, मैंने कहा 98% क्वेश्चंस आपसे पाइथागोरस से पूछे जाते हैं, तो बाकी 2% क्वेश्चंस कहीं ना कहीं से पूछे जाते होंगे। जैसे मान लिया जाए आप यहां से गए, ये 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 ये, सपोज कि ये 10 किलोमीटर है, किलोमीटर यूनिट जो भी मान लें, ये अगर आपका नहीं चलो 5 मान लिया जाए, ये आपका कितना है 2, तो ये बाकी कितना हो जाएगा, ये भी तो 5 प्लस 3 8, 8 प्लस 2, तो ये भी तो आपका शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है। तो मानकर चलिए इसे भी शॉर्टेस्ट डिस्टेंस कहेंगे, तो इससे छोटा तो हम नहीं निकाल पाएंगे डिस्टेंस। तो 2% ऐसे क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। डन है, बिल्कुल याद रखेंगे। तो याद रखें distance, shortest distance, far away, all are same. बाकी जो, हाँ, अब जैसे इन्होंने मुझसे कहा तो मैं इनको बता दिया कि चलो, इन्होंने कहा सर आपने कितना चला मेरे यहाँ पहुंचते कैसे, तो मैंने कहा 5 किलोमीटर शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है। बट तुरंत इनके तरफ से क्वेश्चन आ गया कि ये बता दे मुझे कि आपने लॉन्गेस्ट डिस्टेंस कितना तय किया, तो लॉन्गेस्ट डिस्टेंस कितना होगा, 4 प्लस 3 7, ठीक है, इसलिए लॉन्गेस्ट मीन्स मैक्सिमम डिस्टेंस कितना हो गया। ऐसे क्वेश्चन भी कई बार आए हैं upsc में। हो गया क्लियर ये। अब इसके बाद जो लास्ट है, बाकी मिसलेनियस तो कहीं ना कहीं कुछ आ जाते हैं। अब इसके बाद ये भी आपके पास है जो सबसे ज्यादा प्रॉब्लम लोगों को होती है, एक तो इसमें होता था डिस्टेंस वाले में, याद रखेंगे। उसके बाद एक होता है शैडो का, शैडो का गौर देखेंगे। आप कई बार कहते हैं गुड मॉर्निंग सर, यही बोलते हैं ना गुड मॉर्निंग, तो कब तक बोलते हैं आप गुड मॉर्निंग? बिफोर 12, यही होता है, लोग यही कहते हैं इंटरनेशनल स्टैंडर्ड टाइम के अकॉर्डिंग बिफोर 12। अब ऐसा भी नहीं कि 12 ओ क्लॉक हो रहा है, नून सर नून सर, मुझे बहुत गुस्सा आता है, नून सर नून सर क्या है ये, तब तक वही चलती है सरकार की, भाई गुड मॉर्निंग लोग बोलते हैं प्रायः ही है, लेकिन वही क्या होगा noon, then after 12 good afternoon, यही चलेगा। ये कब तक चलता है गुड आफ्टरनून? नहीं बेटा, न, शाम तक, या शाम तो शुरू हो गया, नहीं, बिफोर 4 इंटरनेशनल स्टैंडर्ड टाइमिंग के अकॉर्डिंग बिफोर 12, बिफोर 12 morning, 12 noon, then after afternoon, and before 4 PM, that is called आफ्टरनून ही चलता है वो। लेकिन 4 PM and 4 PM onwards, 4 PM and 4 PM onwards ये चलता है इवनिंग। इसलिए कई बार क्वेश्चंस कई जगह पूछे गए हैं कि 4 पीएम के बाद आप ये बना दें शैडो का, तो ये कंफ्यूज ना हो। 4 पीएम के बाद वो इवनिंग ही कहलाता है। 4 पीएम टिल 4 पीएम से स्टार्ट हो जाता है वो इवनिंग का, याद रखेंगे आप। कई बार आमतौर पे हम लोग बोल देते हैं, अब जैसे अपने यहाँ का कल्चर कुछ और है, आप अमेरिका में जाएंगे तो पहली मुलाकात को लोग गुड मॉर्निंग बोलते हैं वहाँ, है ना, वेस्टर्न कंट्री में। आप देखते हैं कि जो बहुत सारे इंजीनियर्स लोग, इंजीनियर साहब बताएंगे, वो इंजीनियर साहब बताएंगे जो अमेरिकन कंपनी में काम करते हैं तो प्रायः नाइट शिफ्ट में होता है, यहाँ नाइट होता है, उनके यहाँ डे होता है, तो आप लोग पहले गुड मॉर्निंग ही बोलते हैं, पहली मुलाकात वहाँ गुड मॉर्निंग ही होता है, इसलिए उस कल्चर को छोड़ दें। लेकिन मेरे यहाँ जो है 4 PM and 4 PM onwards वो कहलाता है आपका गुड इवनिंग, ठीक है। इसलिए 4 पीएम अगर कही गई हो या 4 पीएम ऑनवार्ड्स तो हम इवनिंग मानकर चलेंगे उसे, ठीक है। अब देखें गौर से, सबसे पहले गौर देखेंगे, उसको हंसना नहीं है तो मैं समझाऊंगा इतनी अच्छी तरह ताकि आपका बिल्कुल बाईपास हो, मतलब ये बाईपास हो, ठीक है। वो मत सोचे कि वो डॉक्टर नहीं हूं, याद रखेंगे सन के सामने कभी भी, जैसे मैंने आपको देखा उस दिन, सन के सामने ऐसे कभी मत हो, आप कर रहे थे ना ऐसा, मत करें ऐसा, देखिए उनके सामने ऐसा मत करें, वो बहुत गुस्से में होते हैं, कहते हैं मैं तुझे जला डालूंगा गुस्से में। मीन्स कि जब आप, टोन है बोलने का, जब आप उस तरह से करते हैं ऐसे, तो ऐसे नहीं करना है सन के सामने, याद रखेंगे, क्योंकि वो तो शैडो से भी पूछी जाती है, तो आप क्या कहेंगे, ये क्या रील बना रहे हो बैठकर, नहीं ना। तो शैडो के लिए यही होता है ना। आप देखेंगे, देखिए यहां कहां देखूं, देखें यहां पे दिख रहा है चूंकि लाइट बहुत है, तो शैडो ऐसे बार बार हम ऐसे ऐसे तो नहीं कर सकते हैं, याद रखेंगे। इसलिए याद रखें जो मैंने टोन बोला कि आदमी लोग जल जाता है उस समय, याद रखें कभी भी सन के सामने ऐसे ना हुए। अगर कभी शैडो का हो तो इससे, अगर उस साइड से आ रहा है रे तो ऐसे की बजाय कैसे रहे, नॉर्मल रहे, तो आईएएस आईपीएस वो बना देते हैं, ठीक है, नॉर्मल रहेंगे तब, और उनके सामने ऐसे होंगे तो हो गए, ठीक है। हाँ, कैसे रहेंगे, ऐसे नॉर्मल। तो क्यों? क्योंकि जब यहां सन का रे पड़ेगा तो वो शैडो कहां पड़ेगा, यहां पर, और जब इस साइड से आएगा तो शैडो यहां। चूंकि अगर सन का रे ये आ रहा है तो हम क्या ऐसे ऐसे करेंगे, देखो मेरी साइड, देखो परछाई, देखो परछाई, ऐसा थोड़ी करेंगे। बुद्धू हंसने गलत बोल रहा हूं, बुद्धू नहीं है, मतलब यही ना। याद रखेंगे जब भी शैडो का करना हो तो ऐसे नहीं, ऐसे या ऐसे। हो गया क्लियर? यही होता है, क्योंकि ऐसे करने पे आपके आंसर गलत हो जाएंगे। जो मैंने टोन बोला ना कि उनके सामने ऐसे मत हो, आपको भी मैंने समझाया है, नॉर्मल रहे उनके सामने तो upsc पास करा देते हैं, ठीक है बिल्कुल।
डन। ये सब चीज याद रखें। लेट मी स्टार्ट, शुरू करें। आपको डिस्टेंस थोड़ा सा शुरुआती दौर में कुछ कठिनाइयां आपको आएंगी, बट कई बार क्वेश्चन मैं अलग से भी डाल दूंगा बाद में, कई बार ऐसे क्वेश्चंस भी आए हैं कहीं कि राइट टर्न करने से पहले, before turning to his right he went east direction. तो आप गौर देखें टोन कैसा है उनका कि before turning to his right he went to east direction. तो ये कहने का अर्थ है कि राइट टर्न करने से पहले वह इतना मीटर पूरब चला, ईस्ट चला। तो आप गौर से देखिए कहना क्या चाह रहा है। राइट, जैसे मान लिया जाए कि ये मैं चलता हूं तो राइट टर्न करने से पहले मैं 90 मीटर ईस्ट चल, इसका मतलब कि 90 मीटर ईस्ट चलने के बाद हम राइट टर्न किए हैं। ये चीज ध्यान रखें। अभी रुक जाए, रुक जाए, रुक जाए, देखिए गौर से क्वेश्चन अगर ये है कि सपोज कि उसने कहा कि राइट टर्न करने से पहले वह कितना चला, सपोज 90 मीटर, तो आप गौर देखें आपने कहा कि राइट टर्न करने से पहले वह 90 मीटर ईस्ट चला। इसका अगर मैं इस यहां चलता हूं वैसे तो राइट तो ये टर्न करूंगा है, तो कह रहा ये टर्न करने से पहले वह 90 मीटर ईस्ट चला, इसका मतलब 90 मीटर ईस्ट चलने के बाद हम ये राइट टर्न किए हैं। ये सब क्वेश्चन को देखेंगे, ये बहुत कंफ्यूजिंग क्वेश्चन होता है। क्लियर हो गया? राइट टर्न करने से पहले मैं 90 मीटर चला, अच्छा नाइन राइट टर्न करने से पहले मैं इस डायरेक्शन में चला, अरे तो इस डायरेक्शन चलने के बाद राइट टर्न किए, सिंपल सा है, ठीक है। ये सब भी ध्यान रखेंगे। लेट मी स्टार्ट, शुरू करें क्वेश्चन। ये इतने टाइप के इंट्रोडक्शन थे, ठीक है। A person travels 12 kilometer due north, then 15 kilometer due east, after that 15 kilometer due west, and then 18 kilometer due south. Then how far is he from the starting point? ये स्टार्टिंग पॉइंट लिखा हुआ है। मेरी क्लास में आपको कभी बोरिंग फील नहीं होगी, वाकई मैं मन से पढ़ाता हूं इसलिए। अब एक टीचर होते कि चल रहा हूं, समझ रहे हो, समझ रहे हो, ना भी समझे, हाँ हाँ हाँ, क्योंकि मैं इन चीजों को देखा हूं अपने क्लास में। मैं फर्स्ट टाइम जब कॉलेज गया था तो मैं बिल्कुल रिमोट एरिया से गया था कॉलेज, तो सर भी वहां पे कई बार पूछे, समझ गए। चूंकि मैं गांव से शहर आया था तो गांव से शहर आने का मतलब है कि बिल्कुल मैं रिमोट एरिया से था। शहर आए तो लगा कि नहीं बहुत बड़े इसमें आ गए, अब हम तो, अब हम क्या हैं, अब तो बहुत ऊपर चले गए। पीछे जब सर पूछे मैंने कहा यस समझ गए, यस समझ गए, समझ गए कि अच्छा इसको मैं यस सही बताता हूँ। आए मेरे पास, वो क्वेश्चन ही पूछे, समझ गए, पूछ दिए क्वेश्चन, मेरे मुंह से आवाज ही निकला, मेरा तो ध्यान कहीं और था, अब तो मैं सिटी एरिया में आ गया हूँ। उसी समय दिए दो तीन सबके सामने, फिर मैं सही हो गया। तो वही होता है, खुलकर पूछे एकदम, कुछ भी पूछना है तो। चलिए, ये कितने लोगों के हैंड्स अप, थ्री। आप कोशिश करें बेटा, एक चीज बता दूं, आप या कोई भी कभी मुझसे पूछने में संकोच मत करें, ठीक है? मैं बहुत हेल्प करूंगा, जो डायरेक्टर्स हैं वो तो करते ही हैं, मैं भी बहुत हेल्प करूंगा आपको। चलिए मैं स्टार्ट करता हूं। सबसे पहले गौर देखें, चलिए सबसे पहले ट्रेवल ड्यू फ्रॉम नॉर्थ, तो क्या करेंगे, पहले सर्टेन पॉइंट को लेकर चलेंगे। देखिए सर्टेन पॉइंट, देखिए सबसे पहला मैं गया कहां, नॉर्थ, 12 किलोमीटर, देख लिया आपने नॉर्थ, देन 15 को ड्यू ईस्ट, बहुत आसान है। अब यहां से अगर ईस्ट चलना है तो नॉर्थ से ईस्ट आपको पता है किस डायरेक्शन में चलेंगे, क्योंकि आपके पास ये सारे थे नॉर्थ साउथ ईस्ट और ये वेस्ट, तो नॉर्थ से अगर ईस्ट चलेंगे तो ये चलने का तरीका है। देखें तो सबसे पहले कहां चलेंगे आप, 15 किलोमीटर, यहां थोड़ा सा और इससे थोड़ा इसकी लेंथ ज्यादा कर देते हैं, 15। आफ्टर डाइट ये क्या है, 15 ड्यू। अब यहां पहुंच गए, आपने कहा 15 किलोमीटर ड्यू वेस्ट, तो फिर मैं यहां से लूंगा वेस्ट, वेस्ट डायरेक्शन यही है, कहीं पहुंचेंगे उसे ही मान लेंगे पॉइंट वेस्ट। यहां आने के बाद फिर मैं रुक गया, देन 18 को ड्यू साउथ, अब यहां से 18 साउथ, तो साउथ तो ऊपर जाएंगे जी नहीं, नीचे, मेरे हां में हां मत करे, अलर्ट रहे। 18, इसका मतलब यहां आएंगे आप कितना, 18, तो ये कितना हो गया आपका 6, इसका मतलब सर्टेन पॉइंट से कितना जाएंगे आप, 6, ठीक है बिल्कुल। अब अगर यहीं पे ये जरूर याद रखें, सॉरी ये चलूं आगे, मेरा आंसर क्या था यहां पे 6। चलिए मैं नेक्स्ट फिर यहां से करूं सर, अच्छा यहां से है, ठीक है ठीक है, ये देखें, कोई बात नहीं, मैं रीड कर देता हूं बेटा। A person is going towards north. After walking 100 meter, he turns to his right and walks 50 meter. Again, he turns to his right and walks 100 meter. Finally, he turns to his left and walks 20 meter. Now, in which direction is he moving? 1, 2. देखता हूं ठीक से बना भी लिया आप लोग। चलिए कॉपी देखें एक सेकेंड, चलिए आप, चलिए आपका कॉपी देखो बेटा। चलिए अभी देखता हूं, चूंकि आंसर डिफरेंट आ रहा है लोगों का, तो मैं पूरी कोशिश कर रहा हूं कि आंसर सबका एक आए, ठीक है। पहले मैं एक्सप्लेन करूंगा देन आफ्टर। तो ए पे कितने लोग, हैंड्स अप, ए बी, बहुत भीषण लड़ाई है ये, सी कोई और उठा दे सी, डी नहीं। शुरू कर दें। सबसे पहला काम, जब भी ऐसे क्वेश्चंस हो, मत बात करें बेटा, बात ना करें। जब भी ऐसे क्वेश्चंस हो, गौर देखेंगे, पहला आपके पास डायरेक्शन हो, north east south west, north east south east south west, जो भी आपके पास है, ये डायरेक्शन अगर स्टार्टिंग में हो, सब लोग देखें, बात करेंगे नहीं आप आपसे ही बोल रहा हूं, आप यहां देखें, हाँ याद करें, सबसे पहला काम ये देखें ऐसे क्वेश्चंस में, सबसे पहले आप क्या देखेंगे, नॉर्थ। बहुत अच्छी मेथड है, शायद आप पहली बार ये देख रहे होंगे, नॉर्थ आपने देखा ये। लास्ट में आपने देखा कि यहां पे सिर्फ क्या है, डायरेक्शंस, तो आप इसे दो सेकेंड में सॉल्व करें, मिनट नहीं सेकेंड, ठीक है, सब लोग सॉल्व करेंगे दो सेकेंड में, ठीक है। गौर देखें, ये नॉर्थ है, मैंने बहुत बड़ा कर दिया, याद रखेंगे नॉर्थ, ठीक है, हाँ मैंने ही कर दिया है बड़ा, क्योंकि उन्होंने उस बुद्धू के चक्कर में हुआ, उन्होंने कहा कि सर मुझे नहीं दिख रहा है नॉर्थ, सारा काम कराकर पीछे बैठ गई हैं, नॉर्थ, ठीक है। अब नॉर्थ के बाद देखें, यहां पे आपके पास ये देखना है, क्या है ये, मैं यहां लिखता हूं, क्या है, गौर से देखें बेटा, मत बात करें, राइट, फिर उसके बाद राइट, फिर उसके बाद लेफ्ट, फिर उसके बाद कुछ नहीं, कुछ नहीं है। तो मेरे फॉर्मूले में, इस फॉर्मूले में, ठीक है ना, मेरे फॉर्मूले में क्या करेंगे, याद रखेंगे, पहला आपको यहां डायरेक्शन हो और लास्ट में आपको डायरेक्शन पूछी गई हो, मूविंग की साइड है। टू सेकेंड्स बहुत है इसके लिए, बहुत लंबे टाइम लग जाते हैं बड़े बड़े क्वेश्चंस में। आप अपोजिट डायरेक्शंस को डिलीट कर दें, माइनस करें उसे, और याद रखें मेरे फॉर्मूले में जब भी चलेंगे आप तो ये 90 डिग्री लेकर चलेंगे आप, कितना, 90 डिग्री लेकर। तो गौर देखें, अगर ये 90 डिग्री है तो सबसे पहला काम कि अगर ये 90 डिग्री है यहां, यहां ये, ये और ये, तो ये नॉर्थ साउथ ईस्ट और ये क्या है, वेस्ट। गौर से देखेंगे, ये नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट है, तो इसके 90 डिग्री ये होगा, इसके 90 डिग्री, इसके 90 डिग्री, और ये आंसर आप मैक्सिमम दो सेकेंड में देंगे, याद रखेंगे। सबसे पहले देखें अपोजिट राइट लेफ्ट, तो क्या बच गया मेरा, राइट, ठीक है। लेकिन आपको एक राइट एक लेफ्ट, अगर लेफ्ट ना हो दो राइट हो, तो फर्स्ट के बाद राइट यहां, सेकंड राइट यहां, ऐसे चलेंगे लेकर, डन। लेकिन मेरे फॉर्मूले में याद रखेंगे आप, ये कितना लेकर चलना है, 90 डिग्री, एक खाना पूरा।
देख लें, जैसे पहला देखें नॉर्थ, अच्छी तरह देखें, नॉर्थ के बाद मुझे देखना है लेफ्ट एंड राइट, तो मैंने देखा यहां पे क्या है आपका पहला राइट, ये क्या है राइट, ये क्या है, लेकिन अगर एक भी छूटा आपका इसमें, एक भी अगर छूट गया तो आपके आंसर्स गलत हो जाएंगे, ध्यान रखेंगे आप। अब देखें यहां पे अपोजिट राइट लेफ्ट को आप सब्ट्रैक्ट करेंगे, मतलब एक दूसरे को अपोजिट है माइनस कर देंगे उसको। तो मैंने एक कट किया राइट और एक कट किया लेफ्ट, चाहे इस राइट को हटा इसे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो मेरे पास क्या बच गया आफ्टर नॉर्थ राइट, तो नॉर्थ के राइट में क्या होगा और मेरे डायरेक्ट आंसर क्या आ जाएंगे। बहुत अच्छी मेथड है, ठीक है, बिल्कुल अपडेट। शायद मुझे ऐसा लगता है कि आपने इस मेथड को कभी नहीं देखा होगा, बहुत अच्छी। लेकिन याद रखेंगे अगर थोड़ी सी भी असावधानी हुई आपके साथ तो ये आपके लिए बहुत बड़ी मुश्किलें क्रिएट कर देगा ये। अब जो आप लेकर चल रहे थे पुराने स्टाइल पे, आपने भी देखा, मैं आपकी कॉपी देखा, मैंने आपकी भी कॉपी देखा, गौर से देखें आपने ये किया था कि सबसे पहले मैं इसको रब करूं यहां पे, एक सेकेंड पहले देखें, पहले इसको समझें आप, ठीक है, एकदम सब लोग यही ध्यान दें। सबसे पहले मैं गया कितना नॉर्थ, और जब डायरेक्शन पूछी गई है तो लिखते चले जैसे नॉर्थ कितना है ये, आप लोग बोलेंगे, देन इसके राइट, राइट तो ये होगा कितना 50, अगेन ही टर्न ही राइट, किस साइड चलेंगे साउथ, नीचे नीचे ऐसे बोले, ये चलेंगे कितना 100, इसी के इक्वल मैंने कर दिया, ठीक है, इसके इक्वल 100। देन आफ्टर आप बोले मुझे फ्लक्चुएट होता है, लेफ्ट कितना, तो लेफ्ट किस साइड चलेंगे इस साइड, गुड, ये कितना वन, अच्छा ओनली 20, ठीक है। अब देखिए गौर से, तो फाइनली आप किस डायरेक्शन में आए हैं ईस्ट। मैंने कहा था ना कि सबसे पहले मैं ये चल रहा हूं, देन अगर राइट तो it will take more more time, ज्यादा वक्त लग रहा है ये। इसके लिए सबसे अच्छी मेथड जो मैंने बताया है कि आप उनके डायरेक्शन देंगे, बट याद रखें कि मुझे ये डिस्टेंस नहीं निकालना हो तब यूज करेंगे। सबसे पहले मैंने क्या किया, फिर से आप देखेंगे गौर से, ठीक है, ये आपका, इसे आप जरूर लिखें, यहां क्या है ये नॉर्थ। अब आप ढूंढें कि राइट और लेफ्ट कितना है, आप बोलेंगे, बोलते जाएं आप, पहला बोले, आगे बोले, आगे बोले, लेफ्ट। मैंने कहा कि अपोजिट फिगर को मुझे डिलीट करना है, तो एक राइट एक लेफ्ट चला गया, तो क्या बच गया नॉर्थ के बाद राइट। अब आप गौर देखें, ये आपका याद है वो फिगर, ये नॉर्थ है और नॉर्थ के राइट क्या होगा मैंने कहा है कि 90 डिग्री लेकर चलना है मेरे फॉर्मूले में, याद रखेंगे। तो 90 डिग्री यही होगा, इसकी 90 ये होगा, तो नॉर्थ के राइट में क्या हो जाएगा? ईस्ट। तो आपका समय दो से तीन सेकेंड में बन जाएगा, मैक्सिमम टू सेकेंड्स, जो कि आप ले रहे हैं मिनट भी टाइम। ये क्लियर है बिल्कुल। चलिए अब मैं जिनसे पूछूंगा जब आप वो देंगे नेक्स्ट क्वेश्चन का बनाएंगे, लेकिन आपके पास वक्त होगा सिर्फ only you have two seconds, ठीक है, और टू और थ्री। ये जवाब सबसे पहले आप देंगे, आज आपकी पहली क्लास है, ठीक है, आप देंगे। एक मिनट, आप लेट क्यों आए हैं आज? दो, आप समझ गए इन फिगर को? टू, थर्ड में आप होंगे, थ्री, ठीक है, डरना नहीं है बेटा, ठीक है, जब आप देंगे तभी ना, ये मत सोचे कि मुझसे पूछी जा रही है, जहां मुझे ऐसा लगता है कि नींद से। फोर्थ पे आप होंगे, नहीं आपके पीछे जी, फोर्थ एंड फिफ्थ पे आप होंगे। रेडी, सब लोग रखेंगे अपना आंसर। सिक्स्थ पे आप होंगे, ठीक है। चलिए मैं स्टार्ट करता हूं, सिर्फ याद रखें और दो सेकंड के अंदर आप अपना फिंगर उठाएंगे, अपनी हैंड्स को उठाएंगे आप। एक सेकंड, रेडी, स्टार्ट है आपके पास। थोड़ा मैंने बड़ा कर दिया है, नेक्स्ट टाइम और छोटा कर दूंगा। वक्त बहुत कम है आपके पास। फिंगर से चलिए, फिंगर बेटा, ठीक है, आपका फिंगर, फिंगर दिखाएं, हाँ ऐसे, अगर ए है तो वन, मुंह से बिल्कुल नहीं बोलना है। गुड, चलिए तो वाह, आपका बेटा, चलिए। अच्छा मुझे आंसर, मेरे पास आंसर नहीं, मैं भी आपकी तरह सॉल्व करता हूँ सच में, मुझे मेरे पास आंसर मुझे याद नहीं होता, आप बताएंगे। चलिए आपका वन, गुड, आपका भी आया है, क्या आया है? एक सेकेंड, क्या आया है आंसर? जी सबसे पहले देखें, गौर देखें, देखिए 99.9% लोगों के आंसर्स बिल्कुल करेक्ट हैं, सिर्फ आपका थोड़ा ध्यान दे बेटा, हो जाएगा, ठीक है ना, मैं हेल्प करूंगा। सबसे पहले देखें मैं क्या लिखूंगा यहां पर, साउथ। सिर्फ देखें मैंने यहां ऐसे लिखता हूं साउथ, डन। इसके बाद बोलते जाएंगे, एक आप बोलो, सब चुप रहेंगे, ये बोलेंगे, एक सेकेंड, एक राइट राइट लेफ्ट, एक और लेफ्ट, एक ही आदमी बोले जब बोले, और है क्या इसके बाद हो गया यू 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 गया, तो आंसर क्या आ गया? साउथ। देखिए आपने एक सेकंड से भी कम समय लिया, ये सब मैजिक सीखे आप, अच्छा लगा। नेक्स्ट, ठीक है, बनाना नहीं है, बनाना नहीं, अगर बनाएंगे तो फिर मेरी अदालत में आने की आवश्यकता थी। नेक्स्ट चलूं, क्या बोले? अभी आपके पास आएगा, अगर दो आर इनको रोकें, ये चुप, यहां देखें, चुप, बात मत करें। देखिए जिससे पूछूंगा वो आप देखें, अगर दो राइट है, डायरेक्शन कोई बताएं आप, नॉर्थ ले लूं, साउथ, नॉर्थ, तो अगर ये नॉर्थ मेरे पास है ये, तो ये साउथ, सॉरी ये साउथ और ये ईस्ट वेस्ट है, दो नॉर्थ दो राइट है, तो नॉर्थ के राइट पहला क्या होगा, उसके बाद याद रखें मेरे फॉर्मूले में 90 डिग्री ही लेकर चलना है। अगर आपने इधर से उधर किया तो ये आपकी रेस्पॉन्सिबिलिटी होगी, आप कोई नहीं, ठीक है, हो गया क्लियर, ये डन। कहां थे आप, ध्यान दें, यहां मत बात करें। देखें नॉर्थ के दो बार राइट है, तो अगर ये नॉर्थ मेरा है तो राइट चलेंगे, कहां लेकर चलें, 90 डिग्री, पहला राइट, दूसरा राइट साउथ, तीसरा राइट वेस्ट, चौथा राइट, फिर वहीं चले आएंगे, बस कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हो गया क्लियर ये। चलिए नेक्स्ट चलूं लेकर, आपके पास समय होगा सिर्फ अपोजिट हो जाए, हाँ हाँ, लेकिन 90 डिग्री बस, मीन्स कि आप दो सेकेंड में इसे करें। डन है बिल्कुल। थर्ड क्वेश्चन, ये जवाब एक सेकेंड, कहाँ कैसे ये, हाँ रुक जाए, ये ये क्वेश्चन डिफरेंट है उससे, याद रखेंगे। मुझे डिग्री, मैंने अभी कहा था आपसे, मुझे डिग्री बनाने की आवश्यकता नहीं है, ये जरूर ध्यान रखें आप। हम एग्जाम हॉल में 90 डिग्री, 50 डिग्री, 60 डिग्री नहीं बनाएंगे। और इसी के बिहाफ पे जो अभी आया है जस्ट, मैंने वो भी इसके बाद क्वेश्चन डाला है वो, आप फिर चेक करें ठीक से, पहले कॉपी है जी, मैं आपका हाथ देखूं बेटा, हाँ ठीक है गुड, नहीं थोड़ा सा और आप प्रयास करें, नहीं फिर से प्रयास करें, नहीं मुझे नहीं लगता है कि वो आंसर करेक्ट है। कितना आया? नहीं बेटा, इसका मतलब डिफरेंट आंसर आ रहा है, नहीं फिर से चेक करें आप, बोले मत, सिर्फ फिंगर यूज करें, मैं सब देख रहा हूं। आपके करेक्ट आंसर है लास्ट में, आपके रॉन्ग हैं, फिर से चेक करें आप, जब तक आप ट्राई नहीं करेंगे। फिर से देखो, गुड, आपके करेक्ट हैं, नहीं इनकरेक्ट, नहीं बेटा। चलिए लेट मी स्टार्ट, मैं शुरू करता हूं, और जब ये हो जाएगा तो आप याद रखें कि अभी जस्ट जो आया है जम्मू एंड कश्मीर वो भी हो जाएगा, और मैं यूनिफॉर्म पहनाकर भेजूंगा घर। नहीं ये तो वेरी गुड है, रॉन्ग है, नहीं। लेट मी स्टार्ट, शुरू करें, गुड, आया या लाया गया है, अच्छा आया, फोर, गुड गुड गुड। सबसे पहले देखें करना क्या है एग्जाम हॉल में, गौर से देखें यहां पे सब लोग, गुड। सबसे पहले गौर से देखें सब लोग, गुड। सबसे पहला आपके पास सिर्फ होना चाहिए टू और थ्री सेकेंड्स, ठीक है, सिर्फ दो सेकेंड के अंदर करें, तीन सेकेंड। मैं आपको जो एक्सप्लेनेटरी मेथड है वो भी लेकर चलूंगा साथ में, बट मेरे मेथड चलें, बहुत आपको हेल्प मिलेगा। सबसे पहला सबसे पहले देखें जो मैं कम समय में कर सकता हूं, ये सबसे पहला, ये तो मुझे याद रखना है, मैंने भी बताया है आपको, वेस्ट याद रखेंगे, ये मुझे याद रखना है, इसे पहले भी आपने किया था, वेस्ट याद रखेंगे। इसका मतलब ये मेरा है वेस्ट, ये मेरा है नॉर्थ, साउथ और ये ईस्ट, ठीक है। सबसे पहले देखें यहां पे दो ही चीज मिलेगा आपको, क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज। आप देखें क्लॉकवाइज कितना है, 45 degree and then another 180 degree in the same direction. इसका मतलब फिर क्लॉकवाइज मींस कि प्लस 180, तो कितना हो गया 225 डिग्री। कहां? डन, इसमें कोई नो नो डाउट्स, 225 डिग्री क्लॉकवाइज हो गया। अब चलते हैं एंटी क्लॉकवाइज, ये कितना है, तो मैं कोशिश करता हूं मैं इसको डायरेक्ट लिख दूं, 225 समझ गए सब लोग। तो मैंने क्या किया यहां पे, मैंने लिख दिया clockwise 225 degree and anti clockwise ये आपका है 270 डिग्री, ठीक है, ये आपके पास है, ये है। क्योंकि मैंने ऊपर क्यों लिखा, तो बड़े वाले को आप ऊपर लिखेंगे तो वो सब्ट्रैक्ट करने में आसानी होगी, इसीलिए मैंने लिखा है। देख ली बेटा, यहां देखें आप, तो जब मैं माइनस किया यहां पे तो कितना आपका है ये, इसका मतलब 45 डिग्री कौन ज्यादा है, एंटी क्लॉकवाइज, लेकिन आपका फेस किस डायरेक्शन में था, west, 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 clockwise west, west में मेरा फेस ये है, मैं ये खड़ा हूं। अब यहां से मुझे एंटी क्लॉक चलना है, कितना, और एंटी क्लॉक मीन्स उल्टा, यहां से चलना है उल्टा, कितना, 45। इसका मतलब टोटल तो 90 डिग्री होगा, तो ये साउथ और ये क्या हो जाएगा, वेस्ट। याद रखें anti clock left hand, clockwise right hand, ठीक है। ये तरीका बहुत अच्छा है, समझ गए। चाहे इसे 55 डिग्री दे दे या 100 डिग्री दे दे, क्या फर्क पड़ता है वो, ठीक है। ये अब मैं आपको उस मेथड को भी लेकर चलता हूं जो आपने पहले पढ़ा है, ताकि आपको ये डाउट्स ना हो कि उसमें तो ऐसा हो सकता है। लेकिन याद रखेंगे ये जो ये मेथड बहुत अच्छी है। दूसरी चीज कि जब भी ऐसे आप लेकर चलेंगे किसी को भी, देख ले बेटा, लिख ले पहले, इसके बाद रेडी शुरू करें। अब अब यहां देखें, सबसे पहला काम ये मेरे पास है। अब मैं चलता हूं उस मेथड को लेकर, यही था आपके पास, north south east, north east, south east, south west, और ये हो गया नॉर्थ वेस्ट। यही है। ये मेथड भी कर सकते हैं, but will take more time, याद रखेंगे। अब ये थोड़ा ज्यादा वक्त लगेगा। सबसे पहले गौर से देखें आप क्या करेंगे। इस मेथड में जो पुराने जमाने का मेथड है, ये अगर आप लेकर चलेंगे तो जब तक इस क्वेश्चंस का अंत न हो जाए, लास्ट न हो जाए, फाइनल रिजल्ट ना आ जाए, तब तक आपको उसी डायरेक्शन में चलना है। मीन्स कि इफ अगर यदि आप जाते हैं क्लॉक वाइज डायरेक्शन तो अंत अंत तक आप चलेंगे कहां, क्लॉक वाइज डायरेक्शन। यदि आप जाते हैं एंटी क्लॉक वाइज डायरेक्शन तो आपको एंटी क्लॉक वाइज डायरेक्शन में ही जाना होगा, याद रखेंगे, जब तक उस क्वेश्चन का कंप्लीट पोर्शन ना हो जाए। ध्यान रखें आप। आप देखें तो आप बताएं, लेकिन इसमें भी दो, दो तीन चीज आप देख लें, दोनों में सेम रिजल्ट आएगा। आपका फेस किस डायरेक्शन में है, मैं यहां लिखता हूं ऐसे, ठीक है, बिल्कुल दोनों मेथड देखें, क्योंकि एक्सप्लेनेटरी बहुत जरूरी है, चाहे किसी भी टॉपिक पर हो, किसी भी सब्जेक्ट में हो, एक्सप्लेनेटरी भी जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि हम बचपन से वही पढ़े नाइन टेन तक। ये है वेस्ट। आपने सबसे पहले कितना चला, 45 डिग्री क्लॉक वाइज डायरेक्शन, तो किस डायरेक्शन में चलेंगे आप, यहां चले 45 डिग्री, ठीक है, ये चले, क्लियर है बिल्कुल, एनी डाउट्स? अब इसके बाद फिर चले आप कितना, 180 डिग्री। अब 45 वाले में कई बार डाउट कि 180 कितना चलूं, तो याद रखें कि 45 45 कितना होता है 90, तो 180 डिग्री चलने के लिए दो बार 90 90 चलेंगे, तो याद रखें यहां से मीन्स फोर टाइम चलेंगे 45, तो वन टू थ्री एंड फोर, यहां तक पहुंच चुके हैं। लेकिन इसके बाद आपने कहा है नहीं, मुझे अब वापस लौटना है 270 डिग्री, तो 270 डिग्री कितना हो जाएगा, हम ऐसे भी कैलकुलेट कर लेते हैं, लगभग ये सिक्स टाइम्स, सिक्स थ्री नहीं सिक्स, याद रखेंगे। फिर यहां चलेंगे one two three four five and six, तो ये टाइम ज्यादा लग रहा है, ये हो गया क्लियर। ऐसे लेकर चलेंगे। यदि आप, हाँ इसमें क्लॉक एंटी बात जब भी चलेंगे तो रिजल्ट मेरा कितना आ रहा है ये, तो ये थोड़ा वक्त ज्यादा लग रहा है। आया समझ में आपको, सबका क्लियर है ये, आपका डन है बिल्कुल, मिटा दूं आगे। चलिए आप अब जो क्वेश्चन आगे आपके पास आने जा रहा है, मुझे लगता है कि वो थोड़ा सा है चुन्नू कम। ओह, इस क्वेश्चन को देखकर ही डर लग रहा है, क्योंकि आया कहां है, सॉरी सॉरी आया कहाँ है? जम्मू एंड कश्मीर, याद रखेंगे K A S, Kashmir administrative service. अगर ये करेक्ट हुआ यूनिफॉर्म पहना कर भेजा जाएगा। मैं कुछ नहीं बोलूंगा, सिर्फ आप यूज करें अपना फिंगर। आपको अभी जस्ट आपको मेथड दी गई है अंगुलियों से। बेटा मेरे पास आंसर तो है नहीं, मुझे ही बनाना पड़ेगा। एक सेकेंड, एक मिनट। ए पर कितने लोग हैंड्स अप? मैं देख लेता हूं, कॉपी मैंने देख लिया, आप आंसर बताएं। चलिए चलिए चलिए, मैंने आपका भी हाथ देख लिया, हाथ देख लिया। थोड़ा सोचें। आपका हाथ बेटा पड़ोस, अच्छा वाह गुड, आज ठीक चल रहा है आपका। हाँ थोड़ा सा आप भी ध्यान दें बेटा, आएगा। गुड गुड, आज ठीक चल रहा है अब, है ना, आ जाएगा धीरे धीरे। मैं ऐसा मेथड दूंगा दीवार में दरार आएगी, बशर्ते कि लोग ऑनेस्टली पढ़ें, तब कुछ मेहनत भी करें। क्वेश्चंस तो होते ही हैं। हो गया क्लियर? नहीं बेटा नहीं, वेरी गुड, वो गलत है। Very good means wrong answer होता है। गुड, आज ठीक चल रहा है, धीरे धीरे होगा। गुड, जब इनके बनते हैं तो इनके बताने के तेवर देखें, जब बनता है तो इनका भाषा ही चेंज हो जाता है, एकदम भाषा चेंज कर लेते तुरंत। रेडी, स्टार्ट करूं? सबसे पहले फिंगर से, गुड, सबसे पहले देखें, गुड गुड, आया या लाया गया है? आया है। इतना टाइम नहीं है मेरे पास, I have only two seconds. कितना? टू सेकेंड्स। वो जम्मू कश्मीर में या कहीं आ जाए, फर्क नहीं पड़ेगा मुझे। टू सेकेंड्स आ जाए, गौर से देखें, इतना टाइम नहीं है। सबसे पहले मैंने कहा है कैंसिल करें। कैंसिल मीन्स राइट लेफ्ट जो भी हो भाई, राइट लेफ्ट जो भी हो, नहीं, बीच में ही रास्ता काट देती, ठीक है, याद रखें। राइट लेफ्ट हो, क्लॉक एंटी क्लॉक हो, डिलीट कर दे, उसको कैंसिल कर दे, मेरे आंसर्स आ जाएंगे। अब यहां सबसे पहले देखें, सब कुछ ठीक है, सब कुछ ठीक। ओहो, यू गए, यू गए और यू गए, गए। मुझे लगा दोनों क्लॉक वाइज, तब तो पूरा चलना पड़ेगा। 150 डिग्री क्लॉकवाइज एंड 150 डिग्री, जरूरत नहीं है मुझे किसी को बुलाने की, मेरे पास जो था, जो मैंने कमाया वो दे दिया, रख लो पैसे, मुझे जरूरत नहीं है। 150 क्लॉकवाइज, 150 एंटी क्लॉकवाइज, कोई जरूरत है? अब जरूरत जो है देख लेते हैं। सबसे पहला काम मेरे पास है, क्या याद रखेंगे आप?
अब उसके बाद ये तो गया क्लॉकवाइज 80 डिग्री। हाँ, इसमें अगर थोड़ी सी असावधानी होगी देन मुश्किलें क्रिएट हो जाएगा। क्लॉकवाइज 80 डिग्री, उसके बाद फिर 55 डिग्री क्लॉकवाइज कितना हो गया 135। इसका अर्थ है कि फाइनली मुझे कितना चलना है 135 क्लॉकवाइज। याद रखें मेरे यही तो हैं, सॉरी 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 साउथ में था ना, सॉरी साउथ, ये साउथ ईस्ट और इसकी तो जरूरत ही नहीं है आपको। यहां से ये है साउथ, यहां से मुझे चलना है क्लॉकवाइज कितना 135, तो यहां से यहां 95, 90 ही तो बोल रहा हूं, इन्होंने 95 बोल दिया। यहां से यहां 95, फिर देखिए ये 90 और यहां से और थोड़ा चलेंगे तो कितना हो जाएगा 45, मीन्स कि नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में हम हैं। क्लियर है बिल्कुल सबका? थोड़ा ध्यान दे, उतना टाइम नहीं होता है बेटा, एक आध दो क्वेश्चन होगा जहां पे टाइम टेकिंग है, देख लेंगे उसे। क्लियर है बिल्कुल? कोई डाउट्स? क्यों रो क्यों रहे हैं? ठीक है ना? हाँ हाँ, रोए मत। ये दिखता नहीं है, फ्लक्चुएट होता है। हाँ तो बेटा मैंने इनको सब एक ही तरह का चाहिए भाई, अलग दूंगा तब तो सीखेंगे ना। वन वन ठीक है, बी कोई नहीं, समझ क्लियर हो रहा है सब कुछ, कोई दिक्कत नहीं आ रही है ना? चलिए वन, मेरे पास आंसर नहीं है, मैं देखता हूं। वन, देखो बेटा वहीं से कॉपी, आप कॉपी दिखाएं मुझे। ये कौन सी लैंग्वेज है भाई? इन्हें खाली एन एस डब्ल्यू लिख दी आंसर। कोई हो सकता है अपने माइंड से की हो, हाँ अपने ही माइंड से करती है और क्या दूसरे के माइंड से। चलिए मैं लेट मी स्टार्ट शुरू करें। आपके पास वक्त सिर्फ टू सेकेंड्स का होना चाहिए। आपका वन, हम्म हम्म ठीक है, मैं शुरू करें, करूं शुरू? देखिए सबसे पहला काम, हम पुराने मेथड जो आपका पहला वो भी लेकर चलता हूं, इसलिए मैं एक्सप्लेनेटरी भी लेकर चलता हूं। सबसे पहला, सबसे पहले देख लें बेटा, ऐसे केस में आपके पास यही है, north south east west, north east south east south west north west, यही है आपके पास। खूब अच्छी तरह देखेंगे आप। इस भाई बंद करें ये, किनका है, बंद कर दें। सबसे पहले गौर से देखें, ऐसे केस में क्या करेंगे आप, आपको या तो आप शॉर्टकट लेकर चलें या आप लॉन्ग मेथड लेकर चलें, रिजल्ट सेम आएगा। लेकिन मेरा यही कहना है कि आप कोशिश करें एग्जाम हॉल में ऐसे क्वेश्चन को शॉर्ट से लेकर, मैं तीन मेथड बताता हूं, जो आपको ठीक लगे वो आप रखें, बाकी आप उसे हटा दें। पहला, फर्स्ट, नॉर्थ ईस्ट कहां, ये है पहला। कभी भी ऐसे क्वेश्चंस हो तो आप देखें कि उसका डिस्टेंस कितना है। पहले जैसे देखें, नहीं पता मुझे, सपोज कि मैं बिल्कुल नहीं हूं, मुझे बिल्कुल डायरेक्शन डिस्टेंस नहीं आता, तो हम तो ये लेकर चलेंगे कि यहां से चलेंगे। तो आपने कहा है कि नॉर्थ ईस्ट बिकम्स वेस्ट, ठीक है ना, यही कहा जाता है ना, नॉर्थ ईस्ट बिकम्स वेस्ट। तो याद रखेंगे ये कहा जा रहा है वेस्ट, तो आप देखें ये शॉर्टकट पड़ेगा और यहां से भी चलेंगे तो भी लॉन्ग पड़ेगा। तो याद रखें जब तक अगर आपने शॉर्टकट अपनाया, शॉर्टकट मीन्स कि यहां क्लॉकवाइज है, अगर आपने क्लॉकवाइज स्टार्ट किया है तो टिल जब तक उस क्वेश्चन की लास्टिंग ना हो जाए तब तक आप उसे क्लॉकवाइज ही लेकर चलेंगे। या आपने अगर एंटी क्लॉकवाइज लेकर चला है तो आप जब तक उस क्वेश्चन का लास्ट नहीं हो जाए, जब तक उसके सॉल्यूशन ना आ जाए, तब तक आपको एंटी क्लॉक ही लेकर चलना है, ध्यान रखेंगे। उसमें भी तीसरा ये होता है कि क्लॉक एंड एंटी क्लॉक में हम वो देखेंगे कि सबसे मेरे पास करीब का रिलेशन कौन सा बन पा रहा है। जैसे मैं देखता हूं कि ये ज्यादा करीब है, ये मेरे लिए ज्यादा टाइम टेकिंग है, है? तो गौर देखेंगे, north east becomes west, one two and, तो आप जितना चलेंगे वो डिस्टेंस कितना होगा, थ्री। गौर से देखें बेटा, यहां पहुंचने के लिए वन टू एंड, तो अब आपको थ्री लेकर चलना है। और चला आपने कैसे है, एंटी क्लॉकवाइज, तो ऑलवेज आपको एंटी क्लॉक लेकर चलना है। देखें South east becomes, south east ये है, चल रहे थे आप एंटी क्लॉक, वन टू एंड है बिल्कुल नॉर्थ। तो अब वेस्ट को लेकर चलेंगे एंटी क्लॉक, ऐसे चलेंगे वन टू थ्री, तो मेरा आंसर क्या हो जाएगा? साउथ ईस्ट। सेम, पहले देख रहे सेम, या अगर हम ऐसे लेकर चलेंगे तो ऑलवेज मुझे वही लेकर चलना पड़ेगा, ये ध्यान रखें। थर्ड केस उतना मत करें, ये थोड़ा सा यहाँ पे यूज करें कि सही पासवर्ड अगर डाल देंगे तो कंप्यूटर खुल जाएगा, लैपटॉप, अदरवाइज देखते हैं लॉक हो जाता है। देखें यहाँ पे सबसे पहला काम नॉर्थ ईस्ट बिकम्स क्या है, तो याद रखें, मुझे लगता है देख ले बेटा पहले यहाँ सबसे पहले इसके बिल्कुल अपोजिट है ये, और अपोजिट के ठीक पास में है, तो अपोजिट से ये पास का अर्थ है कि आपको ये भी देखना पड़ेगा कि आप clockwise, either you are going to clockwise और फिर एंटी क्लॉक। तो मैं जब बिल्कुल अपोजिट आ रहा हूं, वहां से क्लॉकवाइज चलता हूं तो मुझे रिजल्ट ये मिल जाता है, ठीक है। अब साउथ ईस्ट, तो इसका अपोजिट और इसका क्लॉकवाइज नॉर्थ है बिल्कुल, तो वेस्ट, वेस्ट का अपोजिट, ईस्ट का क्लॉकवाइज साउथ ईस्ट, ये चलेगा, ठीक है। तो आपके पास तीन से चार मेथड हैं, कंप्लीटली डिपेंड्स अपॉन यू हाउ, कौन से फॉर्मूले हाउ कैन यूज, ठीक है ना, कौन सा कर। लास्ट वाला देखिए बेटा, सबसे पहला काम आपसे कहा गया है नॉर्थ ईस्ट और यहां पहुंचना है, तो नॉर्थ ईस्ट का अपोजिट और यहां चले गए, लेकिन याद रखें यहां तो चले गए आप, बट ये क्लॉकवाइज है या एंटी क्लॉकवाइज, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए दूसरा आपके पास साउथ ईस्ट है, साउथ ईस्ट बिकम्स यहां, लेकिन इसका एक क्लॉकवाइज चलना था आपको, तो ये कहां चले जाएंगे, नॉर्थ, और यही आपका है, इसलिए वेस्ट, तो वेस्ट के लिए ये है क्लॉक, फिर क्लॉकवाइज साउथ ईस्ट, दोनों तीनों मेथड ठीक है, जो आपको ठीक लगे। क्लियर है कॉन्सेप्ट सबका? सेकेंड वाला देखिए, सेकेंड कौन सा था, क्लॉकवाइज अपोजिट जो ही बताए थे अभी जस्ट। देखिए सबसे पहला काम देखें, ये लोग उधर रास्ता होता है तो उनके बेचारे गरीब का छूट जाता है। देखिए ये आपका है नॉर्थ ईस्ट, तो नॉर्थ ईस्ट से कहाँ आएंगे, साउथ, लेकिन पहुंचना कहाँ है आपको, वेस्ट, तो ये क्लॉकवाइज है, तो याद रखेंगे एक क्लॉकवाइज चलना होगा ऑलवेज अपोजिट के साथ। दूसरा है साउथ ईस्ट, ये तो साउथ ईस्ट का अपोजिट क्लॉकवाइज कहाँ जाएंगे आप, नॉर्थ है वही, तो आपको वेस्ट का पूछी गई है, तो वेस्ट का अपोजिट क्लॉकवाइज, ठीक है ना। एक्चुअली होता क्या कि जब मैं इस साइड खड़ा होता हूं तो इनका छूटता है, जब इस साइड खड़ा होता हूं तो इन गरीबों का छूट जाता है। गरीब नहीं है मतलब कहने के लिए, है ना ऐसा, ठीक है बिल्कुल। क्यों उदास क्यों है, सब ठीक है ना? हाँ चलें आगे।
नेक्स्ट, हाँ बोलिए बेटा। तो हम डिस्टेंस को लेकर चलेंगे, स्टेप बाय स्टेप लेकर चलेंगे, हाँ, लेकिन उसमें भी देख लेंगे बेटा जरूर कि ये डिस्टेंस मेरे लिए नज़दीक कौन सा है। हम बड़े वाले को भी लेकर चलेंगे, आंसर वही आएगा, बट हो सकता है मेरा अगर थर्टी सेकेंड्स भी टाइम अगर मुझे एग्जाम में बच जाता है तो हम कहीं अदर जो आपके दूसरे हैं क्वेश्चंस उस पर हम अपनी नज़र रखेंगे तो आपको हेल्प मिलेगा बहुत, ठीक है ना। चलिए अब शाहिद एंड रोहित, ये question last to last year आया है upsc में, 2015 का है शायद। Shahid and Rohit start from the same point. चलिए ओनली यूज फिंगर, मैं आऊं, लेट मी स्टार्ट, शुरू करें। कुछ बोलना चाह रहे बोले। सी वेरी गुड, रॉन्ग है। लेट मी स्टार्ट, मैं शुरू करता हूं। गुड, उनके बनते हैं तो उनके स्टाइल देखे बताने का, मैंने ऐसे नहीं करेंगे लोग, और नहीं बनता है तो बस ऐसे। हाँ ठीक है, रेडी। और उनका क्या हाल है, कितना आया है, कर रहे हैं अभी। हाँ तो मैं कर देता हूँ, छोड़ दे। देखिए यहाँ सबसे पहला काम, जब भी ऐसे क्वेश्चंस हो, अभी जस्ट जे एन के, जे एन के ही पूछी गई है, फिर ऐसे क्वेश्चन मैंने दिया नहीं, वो वो आगे जब टेस्ट होगा उसमें डाल दूंगा। तो मेरा ये क्लियर होना चाहिए। सबसे पहला काम, Sahib from the same point, इस पॉइंट पे मैं ऐसा करूं, यहां दिखेगा आप सब लोगों को, यहां पे लेकर चलता हूं, ये पॉइंट है मेरा। Shahid and Rohit start from the same point in opposite direction. एक इस साइड चला, एक एक इस साइड चला और एक दो बनाता हूं फिगर ताकि आपको असुविधा ना हो, ठीक है, क्लियर है ना? बिल्कुल। ये मैं नहीं सुनना चाहता कि नहीं समझ में आया है, डन है? हाँ चलिए अब पहला, after each one kilometre Shahid always left. इसका मतलब मान लिया जाए कि ये शाहिद यहां चला, तो अगर मैं शाहिद चला तो यहां ये कौन चलेगा? है बिल्कुल। चलने के बाद शाहिद लेफ्ट टर्न लेफ्ट, इसका मतलब कहां जाएगा? वन, ठीक है। दूसरा कि अगर मैं इसको शाहिद मानता, चलिए पहले इसको मान लेता हूं, ये वन, तो ये भी चलेगा। अब ये चला लेफ्ट तो ये चलेगा। कहा गया है Shahid always turn left and Rohit always turn, इसका मतलब ये चला वन किलोमीटर, ठीक है बिल्कुल। फिर ये, ये चला पहले राइट, फिर चलेगा यहां से यहां क्या राइट, तो ये चलेगा यहां से यहां लेफ्ट, यही है ना, यही चलेगा। और दोनों आकर कहां मिले? इस पॉइंट पे, वही तो पूछी गई है। <coughs> One one two three, one two three, three kilometre दोनों मिलेंगे। आप कहेंगे आपने ऐसे क्यों लिया, चलिए मैं ऐसे लेता हूं, मैं यहां शाहिद को कर देता हूं और यहां कौन है ये? रोहित। गौर देखेंगे, अब इसने कहा कि रोहित ऑलवेज टर्न राइट, तो मैं यहां लेकर चला कितना? वन, यही है ना, तो ये चला ये राइट, तो ये चला लेफ्ट, यही कही गई है वन है। जैसे देखिए, हाँ शाहिद ऑलवेज टर्न, मैंने अगर शाहिद इसको माना तो ये लेफ्ट चलेगा यहां, फिर यहां से आया ये चल रहा है तो यहां से लेफ्ट किस साइड जाएगा? ये जाएगा, और ये मेरा होगा लेफ्ट। सेम इसी तरह ये आएगा तो यहां होगा राइट, फिर भी तो मिला वही थ्री किलोमीटर्स पे। इसे ये डाउट ना हो कि सर आपने वो लेकर चला, मैंने शाहिद और रोहित दोनों का मैंने डायरेक्शन चेंज करके देखा, आंसर वही आ रहा है, इसलिए मेरा आंसर होगा B is the correct answer, they meet after each has travel three kilometre. करूं आगे अब चलूं, डन है बिल्कुल। कहाँ है, दिखता ही नहीं है ये। चलिए ये क्वेश्चन पहला है CSAT 2019, देखता हूं, मैंने देख लिया है हाथ, क्या है, कौन पूछा? चलिए ये तो आंसर डिफरेंट आ रहा है सब लोगों का। ए मैं कुछ नहीं बोलूंगा बेटा, अगर बोलूंगा, चलिए मैंने हाथ देख लिया आपका। और लोग ए डी, देखिए साथ होकर भी दोनों अलग हो गए। बताएं और लोग, वक्त बहुत कम है आपके पास।
शायद, लेकिन अभी तक जो मैं फील कर रहा हूं एक भी आंसर आगे नहीं बोलूंगा, सही नहीं है। सी गुड, एक आंसर सही आया है। कितना? सिर्फ एक मेरे स्टूडेंट का आंसर सही आया है, और वो ऐसा मत सोचे कि वो भी चश्मा लगाते हैं तो मैं उनको हेल्प कर रहा हूं, ऐसा नहीं है, लेकिन हाँ उनके आंसर सही हैं। ये लोग मत सोचे कि चश्मे वाले को मैं हेल्प कर रहा हूं। अंगुलियों से बेटा, अंगुलियों से, सिर्फ उंगली यूज करें, वन बी सी डी। चलिए लेट मी स्टार्ट, शुरू कर दें। ऐसे क्वेश्चन करने पड़ेंगे आपको। सबसे पहला, फर्स्ट ऑफ ऑल, थोड़ा सा इसको ऊपर ले जाऊं क्या, और इतना चलेगा? कहां है ये? A started from his house, ठीक है, इस हाउस से वो स्टार्ट किया है, and walk 20 metre towards east. तो किस साइड चलेंगे आप? है बिल्कुल। Where his friend B join, याद रखें यहां से यहां कौन आया? ए, और फिर बी ज्वाइन कर लिया। इसका मतलब अब यहां दोनों मिल गए और दोनों साथ में चलना शुरू किए, ए और बी। याद रखेंगे where his friend B join him and they together walk 10 metre. कितना है ये? डन। अब यहां पे दोनों है, कौन कौन? ए एंड बी, ठीक है बिल्कुल, ए एंड बी। कौन देखेंगे? Same direction. Then A turn left, तो किस साइड जाएगा ए? ऊपर। ए टर्न लेफ्ट, यहां मैं इधर कर दूं ए को ऐसे, A turn left and B turn right, ठीक है बिल्कुल, है साउथ। अब गौर देखें, and travel 2 metre and 8 metre respectively, means two, two metre किसके लिए बोला है? ए। इसका मतलब ये हुआ 2 और ये हुआ 8, 8 है ना, याद रखेंगे मैं चूंकि ऊपर फ्लक्चुएट होता है मुझे। 8। Again B turn left, B तो ये आया है, ये बी आ रहा है, बी टर्न लेफ्ट किस साइड? ईस्ट। कितना?
हो गया, ये चला। Then followed by five metre to his right है, बिल्कुल। ये थोड़ा सा ऐसे मिटाता हूं इसको, थोड़ा रुक जाए, थोड़ा छोटा कहता हूं, ठीक है। ये कितना कर दूं, फाइव, ठीक, फाइव बोले ना पांच, हाँ ठीक है, फाइव डन। अब इसके बाद अब उसको भी देखते हैं, यहां बी पहुंच चुका है, बी को अब यहां से हटा दें, अब बी कहां पहुंच चुका है, यहां, ठीक है। एंड then इसके बाद एंड अपने ऑफिस पहुंच चुका है बी। फिर ए राइट चलता है, कितना, ट्वेल्व, टोटल चला ट्वेल्व। इसका मतलब अगर ये फोर है तो यहां तक फोर होगा, तो बाकी यहां कितना होगा, एट, ठीक है। कोई नहीं दिख रहा है बेटा आपको वहां से, देख लें, यहां देख लें, मैं ऐसे लिखता हूं, पहले ट्वेल्व था ये, तो आप यहां ट्वेल्व मैंने इसके इक्वल कर दिया फोर यहां, तो बाकी कितना बचा ये एट, यहां तक ठीक है बिल्कुल। यहां पहुंच गया है ए, और ए भी ऊपर से कह रहा है बी मैं अपने ऑफिस के पास खड़ा हूं, तो बी कह रहा है तू नीचे क्या देखता, मैं तुझे देख रहा हूं, मैं भी अपने ऑफिस के पास खड़ा हूं। दोनों एक दूसरे को दे रहे हैं ताना कि चलो मैं अपने ऑफिस के पास खड़ा हूं। डन। इसके बाद क्या आया, किसके बीच, टू ऑफिस, इसका मतलब यहां से ये चला। अब आपको अगर शॉर्टेस्ट कहा है तो दो रास्ते हैं, ये आइदर पाइथागोरस जो अट्ठानवे परसेंट मैंने कहा था या टू परसेंट जनरल। तो मैं देखता हूं अगर ये बनाता हूं यहां पे तो इसके सामने ये एक बन रहा है, क्या बन रहा है, ये बन रहा है ये, इसका मतलब ये कितना है, टू और एट टेन। तो मैं यहां लिख दूं टू एट, ठीक है, इसको मिटा देता हूं यहां ये, अब मैंने वहां ताकि कंफ्यूजन ना हो, टू और एट है प्लस ये फाइव जो यहां यहां कहता हूं फाइव, तो कितना हो गया फिफ्टीन। डन है बिल्कुल, दिख रहा है सबको, आपको दिख रहा है वहां से फिफ्टीन। याद रखें यहां से यहां तक फिफ्टीन है टोटल, ठीक है, यहां से यहां, इसका मतलब ये बन गया मेरा पाइथागोरस, और ये मुझे फाइंड आउट करना है। तो याद रखेंगे h is equal to under root fifteen का स्क्वायर प्लस एट का स्क्वायर 225 प्लस 64, और ये आपके पास है कितना, टू टू एटी नाइन। इतना तो आपको निकालना पड़ेगा स्क्वायर रूट, और ये 17, so B is the correct answer. और सिर्फ इन्हीं दोनों गरीब का आया था आंसर, आपका भी था? अच्छा अच्छा ठीक है, तीन आपका भी था। चलिए चार लोग, मतलब गरीब मतलब अमीर होता है, ठीक है, रोए मत। अच्छा आधा निकला था तो इनके आंसर आ जाएंगे अब। मतलब कितने तेज हैं लोग, मेरा तो आधा आ चुका था आंसर, आधा भी नहीं आया था। गुड, देख कितनी ऑनेस्ट। हाँ फिर कहां से, कहां से बोले बोले बोले, मैं समझाऊंगा फिर यहां। हाँ नहीं तो वो गलती हो गया ना, इसीलिए। लेकिन अब समझ में आ गया ना, आया समझ में अब? नहीं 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 नहीं, लेफ्ट क्यों? यहां देखें, B turn left to travel four metre, देखें यहां चले तो यहां से फोर मीटर ये चला है, इसके बाद यहां, यहां आया, फिर कहा है हिज राइट फाइव मीटर, तो यहां चल रहा हूं तो राइट तो मेरा ये होगा ना, फाइव मीटर हो गया, क्लियर आया? गुड, नेक्स्ट चलो क्वेश्चन करें अच्छे, ठीक है। अब ओह सॉरी, ये क्या, ये क्वेश्चन अभी आया है चंडीगढ़। अच्छा चंडीगढ़ में, इलाहाबाद तो चंडीगढ़ में ही आया था अभी। एक सेकेंड एक सेकेंड, हाँ चंडीगढ़ में आया था ये। भाई डिग्री नहीं बना तो मैंने ऐसे करनी, मैंने यहाँ डिग्री लिख दिया, इसको ऐसे माने ये डिग्री है, ठीक है भाई, सब कुछ नहीं बन पाता ना कई बार। नहीं आया समझ में आपको? इन, आया है समझ में इनको? योर पड़ोसी, हाँ आया है ना समझ में, ठीक। बड़ा कम समय भाई आंसर निकाल दिए। हाँ देखूं, चलिए, अरे वाह, अगर ये सही हुआ तो चंडीगढ़ अभी भेज दूंगा यूनिफॉर्म पहनाकर। चलिए वेरी गुड। एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड, आपने क्या हाथ उठाया फिर से? एक पीछे नहीं देखना है। एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड, हाँ चलिए, आज आपके गलत कम हो रहे हैं, ध्यान रखें। अगर ये गलत हुआ तो आप चले जाएंगे, कॉमा तो नहीं बोलूंगा, मतलब गलत हो जाएगा तो। हाँ आज आपके गलत नहीं हो रहे हैं। हाँ <clears throat> चलिए, अभी मैं आंसर नहीं बता रहा हूं। अच्छा मुझसे ही पूछना सही है ना मेरा? अरे मैं तो बाद में फैसला करूंगा। गुड, क्यों लेट आए थे आज? हाँ टाइम पे आ जाए बेटा, ठीक है, मैं इंतजार करता हूं। जब इंट्रो निकल जाता है तो मुझे भी लगता है कि फिर समझाना थोड़ी मुश्किलें आएंगी। <clears throat> वेरी गुड, रॉन्ग है, रोए मत। आपका रोए मत, रोए मत, अभी आएगा। चलिए शुरू करें। चलिए, नहीं वो आंसर सही नहीं, नहीं बेटा मैं बताता हूं, देखिए गौर से। हाँ मैंने आंसर देख लिया, हाथ देख लिया, बार बार हाथ मत दिखाएं, ठीक है। भाई का मुंह में भाई बोल जाते बदमाश को। हाँ ठीक है, गुड, करेक्ट आंसर। नहीं, साथ में दोनों होकर दोनों अलग हो गए। गौर देखे, सबसे पहला काम यही आया है, अहलावत, नहीं नहीं, अहलावत नॉर्थ। अरे ये तो डायरेक्शन पूछी गई, तो डायरेक्ट आना चाहिए। ये भी पंजाब का क्वेश्चन है, चंडीगढ़ अभी जस्ट आया है, मैंने हटा दिया उसका कि चंडीगढ़ नाम, बार बार क्या लिखूं चंडीगढ़ चंडीगढ़। आप एक सेकेंड, मैं फार्मूले चलता हूं, एन एल एल आर, अच्छा ये ये गया, और ये कितना कह रहा है, 45 डिग्री। ओहो है, हंसना नहीं है इसे, फिर नहीं समझाऊंगा, समझाता हूं तरीका, ठीक है। ये ये है। अब देखिए सबसे पहला काम, सबसे पहले देखे, छोड़े यहां देखे, सबसे पहला काम 20 मीटर टू द नॉर्थ है ये, देन टर्न लेफ्ट, फार्मूले से मैं चला था, ये डायरेक्ट आ रहा है साउथ वेस्ट, एंड कवर्ड कितना, छोड़ देना कवर कितना भी कर ले, अगेन ही टर्न लेफ्ट है, लेफ्ट कितना, यही इतना, देन टर्न राइट ये है। मैंने ठीक बनाया कि गलत बना दिया?
एक सेकेंड, अच्छा 45 डिग्री था, कोई बात नहीं, चलने का तरीका यही था। हम जा रहे हैं ऐसे, हाथ पकड़कर खींच दी, नहीं ऐसे चलें, तब तक वो आए, बोले ना ऐसे ना वैसे, कैसे? 45 डिग्री, और ये बीच में चले ऐसे। इसका मतलब ये आंसर क्या होगा? South west. मैं सीधे जा रहा था, इन्होंने हाथ खींच दिया सर ऐसे, तब तक वो आए अहलावत, नाम अहलावत नहीं आपका, ठीक है ना, आए और उन्होंने हाथ खींचा, ना ऐसे ना वैसे, 45 डिग्री 45 डिग्री चले। तो कैसे चलेंगे? ये नहीं टूटा नहीं है, ठीक है, 45 डिग्री डन। फिर से कहां से बेटा, कहां से? ये लो जा, बोली मिटा दीजिए सारा, ठीक है। अब देखिए यहां से आप चले कितना? नॉर्थ 20, फिर टर्न लेफ्ट एंड कवर्ड कितना? 34, अगेन ही टर्न लेफ्ट। यही कितना है, इसको थोड़ा बढ़ा दे और क्या, कितना है? 15। एक्चुअली ये मुझे वो होता है, फ्लक्चुएट होता है, वो चश्मे वाले ही समझ सकते हैं चश्मे वाले का हाल। 15 डिग्री मीटर। अब यहां पे जा रहा हूं, ठीक है, यहां देखें ये चलने का तरीका था, मैं जा रहा था नीचे, तब तक इन्होंने आया देन टर्न राइट, और कितना? 45। तो जैसे ही ये राइट हुआ, जाना तो ऐसे ही था, जा रहे थे ऐसे, ये जाना ऐसे था, लेकिन ये तो 90 डिग्री बन रहा है, तो 45 क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा, और ये हो जाएगा साउथ वेस्ट, ठीक है। आगे चलूं, क्लियर है? चुप क्यों है भाई? नहीं समझाऊंगा। देखें सबसे पहला काम, सबसे पहले देखें ये मेरा क्या है, ये नॉर्थ, ठीक है, नॉर्थ, इसके बाद लेफ्ट, याद रखें नॉर्थ के लेफ्ट, फिर उसके बाद फिर चले लेफ्ट, कहां आएंगे? नॉर्थ के लेफ्ट के लेफ्ट, चुप चुप नहीं बेटा, ये देखें, ये देखें नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट, तो नॉर्थ के लेफ्ट क्या होगा? यही होगा ना, दो बार, फिर ये लेफ्ट हो गया, और चलना है मुझे 45 डिग्री, तो कहाँ चलेंगे? आया ना कि बुलाओ पुलिस, हाँ ठीक है। नॉर्थ लेफ्ट जो मैंने कैंसिल का बताया है फार्मूला ने, बहुत अच्छा है वो, अभी बहुत सारे फार्मूले हैं, आप देखते रहें। ये मुझे थोड़ा दिक्कत होती है ना, बार बार फ्लक्चुएट हो जाता है। बताएं क्या होगा? बहुत आसान, बहुत इजी।
आप लोगों का क्लियर है बिल्कुल? कोई डाउट तो नहीं आ रही है ना? कुछ पूछना होगा तो पूछ लेंगे, क्योंकि मैं सबको साथ लेकर चल रहा हूँ, मैथ्स एंड नॉन मैथ्स वाले को। कभी कभी कुछ क्वेश्चन बहुत आसान इजी भी पूछ देते हैं वो, अगर चार इजी पूछे दो भी टफ पूछ दिए तो उसी में फैसला हो जाता है टी ट्वेंटी का फाइनल मैच। वो तो मैं जानकर आसान दिया था, क्योंकि सबको ये लगता है कि बहुत टफ, ऐसा नहीं है। मेरा ये क्लियर होना चाहिए। देखिए मैंने कहा कि टोटल मैथ्स और रीजनिंग मिलाकर अप्रॉक्स लगभग 54-55 क्वेश्चंस आते हैं, जिनमें से 8 टू 9 क्वेश्चंस ही होता है घुमावदार, बाकी सारे सही होते हैं। गुड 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 गुड। शुरू करें? आपका भी आया होगा, सबका आ गया? आगे चलूं क्वेश्चन को लेकर? कितने लोगों का नहीं आया है? सबका आ गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलूं लेकर? चलिए मैं बताता हूं। सबसे पहला, कई तरीके हो सकते हैं, याद रखें। देखें P और Q ऐसे भी तो हो सकता है, गौर देखें बेटा, गौर से, P और Q, ये ये जो डिस्टेंस है, P और Q के बीच का डिस्टेंस कितना है? 60। ये भी तो हो सकता है, ये भी तो हो सकता है। P और Q के बीच का डिस्टेंस 60 है, हो सकता है P यहां जाए और Q को यहां ले आऊं तो भी तो डिस्टेंस वही होगा। या हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं P और Q का 60, नहीं मेरी मर्जी मैं ऐसे लिखूं, ये भी तो 60 है डिफरेंट, ये भी तो हो सकता, ये भी तो हो सकता। कई तरीके हैं। इसे ऐसे केस में अगर आप सॉल्यूशन निकालना चाहेंगे then you will create problems, आप खुद क्रिएट करेंगे प्रॉब्लम। तो इसके जस्ट बाद आप देखें कि ये कहना क्या चाहे, क्योंकि सृष्टि कई तरीके से आएगा। यहां से आनंद विहार का डिस्टेंस सपोज 60 किलोमीटर है, तो आनंद विहार से यहां का जो 60 किलोमीटर है, तो हम ऐसे जाएं, ऐसे जाएं, ऐसे जाएं, रिजल्ट तो वही आएगा। तो सबसे पहले एग्जाम में क्या करेंगे, वहां डायरेक्शंस देखेंगे, याद रखेंगे। बुद्धू मेरा मुंह देखती है, देखें, याद रखें पी एन क्यू, क्यू ये कैसा चला गया, ये Q is in the west of, इसका मतलब क्यू पी के वेस्ट में है, है यही वेस्ट डायरेक्शन है, और ये कितना 60,
साठ, एक तो उधर बोलता है पचास। And R is the south of P, ये हो गया कितना आर साउथ ऑफ पी कितना है ये 80। Then you have to find the distance, और डिस्टेंस का अर्थ है मैंने बताया था स्टार्टिंग में शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, और ये मेरे पास है। अब आप निकाल लेंगे ना एच का, H is equal to total ये करने के बाद मेरा कितना आ जाएगा हंड्रेड। अब तो आ जाएगा, इतना तो कर लेंगे ना, तो फिर टाइम वेस्ट होगा उसमें। Eighty square plus sixty square. शुरू करें, क्या बोले? चलिए नेक्स्ट, हटूं, हाँ हाँ कर ले कर ले, क्या बोले? हाँ हाँ लीजिए लीजिए, हाँ बेटा हटूं, इधर जाता हूं तो लोग उधर बाहर करते हैं। कर लीजिए कर लीजिए कर लीजिए, देख लें। अच्छा इसको तो और ऊपर करना होगा ना, पहले ये देख लें आप, ये कह रहा है यहाँ पे, उसको रहने देता हूँ, ऊपर का तो कोई जरूरत है नहीं। ये देख मैं यहाँ तक करता हूँ, ये ऑप्शन है आपके पास, ये है। गुड, थोड़ा सा और सब लोगों के आनी चाहिए ऐसे क्वेश्चंस को। अभी जस्ट इसके बाद हो सकता आ जाए, जो कि अभी जस्ट जे एन के में आया है क्वेश्चन, थोड़ा सा इसे डिफरेंट है, हो सकता है इसमें आ जाए या आपका जो टेस्ट होगा मैं उसमें डाल दूंगा। गुड, ठीक है ठीक है, हाँ पीले पीले, गुड। अब यहां आ जाओ, थोड़ा सा प्रयास करें, ठीक है, बनेगा सब।
गुड। देखिए अभी थोड़ा टाइम लग रहा है, ठीक है, बट आने वाले समय में जब हम पूरी तरह से स्ट्रांग हो जाएंगे तो ये समय बचेगा, क्योंकि आज जो मैंने मेथड बहुत सारा दिया है, बहुत अच्छी मेथड है वो, and then you can do the less time. जी नहीं बेटा, फिर से करें, शुरू करें। अब आपको यहाँ आना पड़ेगा, किसी दो को, कि किन्हीं दो लोगों को आना पड़ेगा। एक क्वेश्चन आने जा रहा है, चल चुका है Sukhdev Vihar Metro Station से वो। Let me start. आना प-, दो, गुड। देखें सबसे पहला यहाँ पे सेट करने की बात है एफ ई, लेकिन सबसे पहले ऐसे केस में लिंक होना बहुत जरूरी है, बिना लिंक का नहीं चलेगा। जैसे एफ और डी है, अच्छा है, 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 है डी, एफ इज डी के कहाँ है ये, ये थोड़ा ध्यान रखेंगे क्योंकि मुझे वो ऊपर थोड़ा फ्लक्चुएट होता है ना, इसीलिए दिक्कत होती है। तो एफ और डी यहाँ, तो डी को यहाँ ले लूं, D is one south of A, कितना है ये वन, ठीक है। मैं ऐसे एरो कर देता हूं, ए कहीं है, ये है ए, ई के नॉर्थ दो किलोमीटर है, इसका मतलब ई के नॉर्थ दो किलोमीटर मतलब वन होना चाहिए। ये मैं एरो दे देता हूं, और कुछ छूट रहा है क्या? सी ए के ईस्ट, ए के ईस्ट सी कितना वन, एक चीज छूट रहा है और कुछ। बी ई के ईस्ट हो गया ये वन। अब तो सारे मिल गए, ए बी सी डी ई और एफ, यही फाइव थे विलेज आपके पास। अब आपसे पूछी गई है which three village are in a line, तो मेरे पास यहाँ पे थ्री विलेज में कौन है, ए डी और ई, ठीक है, बिल्कुल डन। अब देखें ऐसे केस में कई बार ऐसा भी होता है कि अगर आप सपोज इसी को लेकर चल रहे हैं तो कोई भी ले ले, अगर हम यहां से भी लेकर चलेंगे ए और ई, तो मैं दूसरे को लेकर चलूंगा, इस ए को मिलाकर चलेंगे आप, आपका एक लिंक मिलना चाहिए, अदरवाइज प्रॉब्लम हो सकती है। आप दो देख कहीं भी देखें लेकिन लिंक एक मिलना चाहिए आपको। जैसे, जैसे देखिए मैंने पहले एफ को लिया था, अगर मैं यहां लूं कि बी, बी ई के ईस्ट में है, तो ई के ईस्ट में बी है, तो यहां पे आपने बी और ई लिया। अब दूसरा ढूंढे कि बी और ई कहीं है, है नहीं है कहीं, है, है ये, इसका मतलब ई के नॉर्थ में कौन है? ए, कितना? दो किलोमीटर। हम ये भी लेकर चल सकते हैं सेट मिलाने के, लेकिन एटलीस्ट कम से कम एक मिलना चाहिए उसका। One evening Akanksha and Jyoti were talking to each other, each other face to face in BANO IAS. I don't know who is Akanksha and who is Jyoti. On Jamia Road, if Akanksha shadow was exactly to the left of Jyoti, which direction was Akanksha facing? <laughs> बोले ए, चलिए बी, चलिए डी, चलिए हटू कर लें। One evening, Akanksha and Jyoti were talking to each other face to face in BANO IAS in Jamia Road. हाँ, ए, बी, चलिए बी, देख लें आज आपके गलत नहीं हुए हैं एक भी। अगर गलत हुआ तो सोच लें, सोच कर जवाब दें। आप देख लें आज आपके ज़्यादा गलत नहीं हुए हैं, लेकिन हाँ कुछ सोच लें, चूंकि आज आपकी पहली क्लास है, कहीं कोई दिक्कत नहीं आ रही है ना। चलिए आपका बेटा ए, कैसे आप मुझे बताएंगे? सपोज मैं आपको यहाँ, suppose you are my teacher, तो मुझे कैसे आप क्लियर करेंगे? लजाना नहीं है, बोल्ड बने। चलिए भाई का, चलिए चलिए चलिए, मैं उम्मीद करता हूं कि आपको यहां आनी चाहिए। कौन आएंगे? दो लोग आ जाएं। कौन है इसमें आकांक्षा, कौन ज्योति? I don't know. दोनों मेल मेंबर आ जाएं, कोई दिक्कत नहीं है। मे, आप नहीं, मेल आ जाएं, आ जाए दोनों आ जाए। पहले मैं प्रैक्टिकली आपको करता हूं, ठीक है।
आ जाए, मे, दोनों मेल आ जाए, आ जाए, आ जाए, आ जाए। याद रखेंगे प्रैक्टिकली पहले, देन बोर्ड पे। एक चीज याद रखें, जो मैं हंसते हुए बोलता हूं उसके पीछे भी राज होता है कुछ। मैंने आपसे क्या कहा था उस समय कि सन के सामने कभी ऐसे मत चलें, वो बार बार ऐसे चल रहे थे। मैंने कहा ऐसे मत चले, ठीक है ना, क्योंकि वो बहुत गुस्सा होते हैं। उन्होंने कहा कि आईएएस अगर बनना है तो नॉर्मल होकर रहो, ऐसे नहीं। कैसे? या तो ऐसे या ऐसे, याद रखेंगे, ठीक है, बिल्कुल डन। अब आ जाए, कैमरा के सामने भी दिखना चाहिए, मतलब ये ये मैं कह रहा हूं। सबसे पहले एक दावत की तो आ जाए, सबसे पहले ये देख लें थोड़ा सा, एक मिनट सर वो करेंगे आप, थोड़ा लाइट ऑफ करेंगे एक आध, एक ऐसा जो यहाँ पे लाइट दिखे, दो मिनट के लिए लाइट ऑफ कर दीजिए। हाँ, एक लाइट यहाँ जो यहाँ पर है, ठीक है ना, प्रैक्टिकली होनी चाहिए। मेरा तो साइडो ही नहीं आ रहा है कुछ। अच्छा इसको ऑफ करे कोई दिक्कत नहीं होगी ना? मैं ना रहूं उससे क्या फर्क पड़ता है। अब, अब ना रहूं मतलब ये ये चाटल, मैं ना रहूं मतलब वो थोड़े ही बोल रहा हूं कुछ। हाँ नहीं तो मुझे वो लाइट आनी चाहिए ना, एक सेकेंड। हाँ हाँ हाँ, अब आ रहा है, आ रहा है, दिख रहा है सबको। इसको बेटा थोड़ा खींचे इधर, यहां देखें, इसको थोड़ा खींचे इस साइड, थोड़ा सा धकेल दे, हाँ आ जाए, क्योंकि लाइट दिखना चाहिए। आइए तो, अरे भाई आप आ जाएं, हंसना नहीं है। एक सेकेंड देखें, ये आपको दिख रहा है मेरा शैडो दिख रहा है बेटा, या तो खड़े हो जाएं क्योंकि मेरी हाइट उतनी नहीं कि हम ये देखें, यही है ना। सबसे पहले देख लें, क्यों? अच्छा अच्छा नहीं, सबसे पहले देख लें गौर से, अच्छी तरह समझें। आपने क्या कहा है क्वेश्चन में? वन इवनिंग, तो इवनिंग में सन किस साइड से आएंगे? वेस्ट। मान लिया जाए ये मेरा है ईस्ट, कुछ देर के लिए ये क्या है? ईस्ट, तो ये क्या होगा? ये क्या होगा? साउथ ना, तुमको खींच कर, ठीक है ना, मारूंगा नहीं है ना। ये है ईस्ट, तो ये होगा, ये होगा साउथ। और ये चूंकि नोज के राइट क्या मैंने कहा है, और नोज मेरा क्या है? ईस्ट, याद रखेंगे। आपने कहा है कि सन का रे कहां से आ रहा है? वेस्ट से। इस, इस साइड से सन का रे आ रहा है, आ रहा है ना। अच्छी, फिर मैं बोर्ड पे समझा दूंगा और अच्छी प्ले प्लेट करिए। इस साइड से आ रहा है सन का रे, तो गौर देखेंगे, इधर आ जाए, ऐसे नहीं ऐसे, उनके सामने ऐसे मत हो, पहले ही बोले हैं ना वो कि ऐसे जो होगा उसको मैं अब बोलना नहीं, हाँ याद रखेंगे। ऐसे है ये, ऐसे अच्छी तरह है, ये ऐसे है, ठीक है ना। इसका मतलब ये ईस्ट, ये वेस्ट, ये साउथ, ये नॉर्थ। तो अगर इस साइड, सॉरी इस साइड से अगर, अब तो वेस्ट से आएंगे सन, तो यहां पे जब सन का रे पड़ेगा तो शैडो किस साइड पड़ेगा, इस साइड। और अगर इस साइड से आया तो शैडो किस साइड पड़ेगा, इस साइड। I don't know कि who is Akanksha and who is Jyoti, ये मुझे भी नहीं पता इन दोनों में कौन आकांक्षा कौन ज्योति है। नहीं, नाम, नाम जो है याद रखेंगे। अब यहां देखें, हाँ अब सबसे पहला काम आपने क्या कहा है, इधर आ जाए थोड़ा। दोनों, ये दोनों बात कर रही हैं, BANO IAS जामिया रोड पर, हंसना नहीं है, ठीक है, हंसना नहीं है। If Akanksha shadow was exactly to the left of Jyoti, किस साइड से रे आ रहा है, इस साइड से, इसका मतलब इनके लेफ्ट पड़ेगा बाएं, है ना, इसका मतलब सी इज आकांक्षा, तो ये आकांक्षा के लेफ्ट है ना, exactly to the left of नहीं नहीं, आकांक्षा का शैडो वाज हाँ to the left of Jyoti, इसका मतलब ये ज्योति है, तो ये हो गई कौन, मतलब उसको मतलब वही बोलूंगा, फीमेल वाला ही यूज करूंगा। अब इधर आ जाए, मेरे मुंह के पास क्यों है, यहां देखें है, इसका मतलब ये ज्योति के लेफ्ट में है, इसका मतलब ये ज्योति हो गई तो ये आकांक्षा, ऐसे रहे, ऐसे करके, यही है ना। कोई डाउट्स यहां तक? अब मैं प्रैक्टिकली आपने कहा है कि इवनिंग से आ रहा है, सन का रे इस साइड से, तो इनके लेफ्ट पड़ेगा, और आपने कहा है कि exactly to the left of Jyoti, तो ज्योति के बाएं पर रहा है, तो ये ज्योति है, तो ये कौन हो जाएगी, आकांक्षा। अब देखें, ये है वेस्ट, ये है ईस्ट, ये साउथ, ये नॉर्थ, तो आकांक्षा का फेस किस डायरेक्शन में है, नॉर्थ। हो गया क्लियर? गुड, जाएं जाएं, हो गया क्लियर। हर क्लास में नेक्स्ट टाइम आप लाएंगे, आ, मैंने जो कहा है दुपट्टे वगैरह, ठीक है, डाउन माइंड। देखिए प्रैक्टिकली कराने से बहुत कुछ क्लियर हो जाता है। अब मैं आपको उसमें लगा सर ने ये क्यों बोला कि ऐसे मत चले उनके सामने, ये इसका रीजन था। अब मैं उसको आया समझ में, नहीं तो फिर यहां बुला लूंगा। आ गया। अब देखिए सबसे पहला काम यहां पे क्या करेंगे आप, कि मैं इसे बोर्ड पे समझाता हूं अब, ठीक है। देखिए ये सन है, कहां पर है ये ना, हाँ ये सन है, गौर से देखेंगे, ये सन है, इस साइड से आ रहे हैं सन, है ना ऐसा। इसका मतलब ये वेस्ट है, तो ये क्या होगा? मेरा वही फॉर्मूला चलेगा जो मैंने समझाया है बेसिक, कोई चेंज नहीं करूंगा कभी, चेंज करने से बहुत सारी मुश्किलें आएंगी। ये नॉर्थ और ये क्या है? साउथ। देख रहे हैं आप, अगर इस साइड से आ रहा है तो मैंने कहा था आपको कि यहां पे ऐसे मत खड़ा हो, हंसना नहीं है, ऐसे मत खड़ा हो, क्योंकि वो आगे नहीं बोलना है वो, ठीक है ना। इसका हम ऐसे इनके सामने खड़ा नहीं होंगे, कैसे खड़ा होंगे? होगा, मैंने कहा अपोजिट डायरेक्शन में रखना है, ऐसे नहीं, ऐसे या फिर ऐसे, यही मैंने कहा था ना। अब देखें, अगर इस साइड से है तो मैं अगर ये हूं तो ये मेरा लेफ्ट और ये मेरा राइट। हंसना नहीं है, मैं समझाने के लिए करता हूं। ये लेफ्ट और ये आपकी खुशी के लिए, आप अच्छी तरह समझें इसलिए मैं ये सब करता हूं। अब मैं शुरू से सब जगह, तभी तो तभी तो इतना नाम है सब जगह। लोग कहते हैं कि इनके समझाने का स्टाइल अलग है, जब तक हम पूरी तरह बाईपास करते हैं, ठीक है, मतलब सर्जरी नहीं, ये याद रखें। इसका मतलब ये लेफ्ट और ये राइट, और ये ऐसे है तो ये राइट और ये लेफ्ट, देख रहे हैं, यही है ना। अरे भाई यही है ना मेरा, ये ये राइट लेफ्ट, और ये क्या है, ये लेफ्ट और राइट, ठीक है। हंसना नहीं, फिर नहीं समझाऊंगा इसे तो, फिर नहीं समझाऊंगा, हंसेंगे तो, ठीक है, ठीक है। हाँ, अब चूंकि मुझे झुकना ज़्यादा नहीं है, क्योंकि चूंकि एक बार ये टूट चुका था, मैंने कहा था ना एएमयू में, तो हम बैठ नहीं पाते, बैठ नहीं पाते हैं नीचे, ठीक है। इसे ज़्यादा हम इसको ऐसे नहीं कर सकते क्योंकि इस पर मुझे लोड पड़ेगा। मैं लेकिन अच्छी तरह समझा दूंगा, उतना ही करके काफ़ी है ना। ऐसा थोड़ी कि तेरे सामने मैं नीचे बैठूं, नहीं ना। अब गौर से देखें, ये मेरे पास है, ये मेरे पास है, तो याद रखेंगे। अब यहां पर सबसे पहला काम देखें, ये है, आपने कहा exactly to the left of किसके, ज्योति। इसका मतलब अगर ऐसे है तो ये कौन है, ये तो नीचे कौन हो गई? आपने कहा है कि आकांक्षा का फेस कहाँ है, तो आकांक्षा ये कहाँ, नॉर्थ है। आप भी हंसते हैं, नॉर्थ, ठीक है, नॉर्थ होगा। ये क्लियर हो गया बिल्कुल, कोई डाउट्स? अच्छा, कई लोग क्या सोचते हैं, एक चीज और याद रखें, अगर कभी ऐसा हो कि मान लिया जाए, पहले समझ लें, अगर यहां पे ये चल रहा है ऐसे ऐसे, तो ये हो जाएगा ईस्ट, तो ये हो जाएगा वेस्ट, तो भी तो यही होगा नॉर्थ और साउथ। तो आप अपने हिसाब से बना सकते हैं, लेकिन एक चीज याद रखें हसना सिंह, कि ऐसे कभी भी ऐसे उनके सामने कभी मत हो, जब हो उनके सामने तो नॉर्मल, ठीक है।
तो फेस ही फेस तो पूछिए, और क्या पूछेगा? कहां से आ रहा है आपका, ईस्ट से या वेस्ट से, यही देखना। अब मान लीजिए मेरे पास ये फेस पड़ रहा है ये, तो तय है कि हम तो शैडो ऐसे ही देखेंगे पीछे की ओर, याद, लेकिन वैसे मुझे नहीं, अगर फेस पे आ रहा है तब तो पीछे ही ऐसे देखेंगे, वही बनेगा। लेकिन अगर कहा गया है आफ्टरनून में, तो ये बता दें आप, आप तो मॉर्निंग कहते हैं, मॉर्निंग के बाद देखे हैं ट्वेल्व ओ क्लॉक के बाद सन कहाँ जाते हैं? ऊपर। ऊपर जाकर वो तैयार उयार होते हैं, खाना वाना खाते हैं, फिर वहां पर हाँ पाउडर पाउडर छींटते हैं वहां से, फिर फिर उसके बाद निकलते हैं तैयार होकर। लेकिन जब ऊपर में उस समय होते हैं तो वो जब साइड में पड़ता है तो कहाँ पड़ता है? नीचे। कभी पार्क में घूमे हैं? आज ही चले जाए धूप में घूमने के लिए दो बजे के बाद, ठीक है? तो वो जब चलेंगे तो शैडो भी ऐसे ऐसे होगा, ठीक है? हंसी आती है बुद्धू।